तो समझो काफी सारे यूजर ऐसे हैं जिन्होंने टेक्निकल एनालिसिस नहीं जानते हैं। प्रो सिग्नल एप्लीकेशंस आप तब भी यूज कर पाओगे अगर आप प्रो टेक्निकल एनालिसिस नहीं जानते हो, ठीक है। तो प्रो सिग्नल एप्लीकेशन का कुछ इस टाइप का व्यू है। आप नॉर्मली देखेंगे पहले क्या दिख रहा है आपको, जैसे प्रो सिग्नल एप्लीकेशन ओपन करते हो तो पहला जो ऑप्शन है वो है आपको ये डायरेक्टली मेरे पीछे का स्क्रीन जो है ब्लर दिखेगा आपको, कहाँ पे देखना है डायरेक्टली आपको जो स्क्रीन है, मैंने अभी मेरे स्मार्ट बोर्ड का स्क्रीन आपके साथ शेयर किया हुआ है, ठीक है। सो आपको पहला दिखता है लाइव चार्ट। लाइव चार्ट में एनएससी कैश, फ्यूचर और एमसीएक्स। एनएससी कैश में वो सारे Stock अवेलेबल है जो एनएससी फ्यूचर में ट्रेड होते हैं, और एनएससी फ्यूचर वाला जो ऑप्शन है उसमें आपको एनएससी फ्यूचर के सारे Stock मिल जाते हैं। उसके साथ साथ आपको जो है यहाँ पे इंडेक्स ऑप्शन, निफ्टी और bank nifty के वीकली ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट भी मिल जाते हैं। और उसके बाद है एमसीएक्स, ठीक है। एमसीएक्स में आपको सारे जो है एमसीएक्स कमोडिटी मिल जाएंगे, ओके। पहले मैं एक, एक बार ओवरव्यू दे देता हूँ आपको पूरा एप्लीकेशन का, उसके बाद मैं स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगा कि प्रो सिग्नल का किस तरह से आप मैक्सिमम बेनिफिट ले सकते हो, इसके ऊपर जो स्ट्रेटेजी चल रहा है वो स्ट्रेटेजी कैसे बनता है, सिग्नल्स कैसे बनते हैं, सिग्नल्स को हमें कैसे फॉलो करना चाहिए, वो सारा जो है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा, ठीक है। उसके बाद है अलर्ट्स। अलर्ट्स में आप क्या कर सकते हो, आपने फेवरेट Stock के अलर्ट्स क्रिएट करके रख सकते हो ताकि जब भी कोई अलर्ट्स बनेगा आपके फोन के ऊपर नोटिफिकेशन आ जाएगा। फिर है सिग्नल स्कैनर। सिग्नल स्कैनर में अराउंड द मार्केट जितने भी सिग्नल्स बन रहे हैं वो सारे सिग्नल्स आपको यहाँ पे दिख जाता है। उसके बाद है मार्केट। मार्केट में यहाँ पे 30 प्री डिफाइंड स्कैन क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग आपको रेडीमेड स्कैनर दिए हुए हैं कि आपको समझो E M A 20 200 bullish कौन से Stock है, तो ये सारे जो Stock है अभी E M A 20 200 bullish है आवरली टाइम फ्रेम में। उसमें अगर 5 मिनट टाइम फ्रेम में, five time, five minute time frame में Stock अभी बुलिश है, ठीक है। उसका ओवरऑल ट्रेंड भी डिसाइड होता है, वो सारे उसके पीछे के क्या लॉजिक चल रहा है उसको हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद है होम मेनू जो मैं लास्ट में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, ओके। उसमें है free trading tools. Free trading tools में काफी सारे टूल्स ऐसे हैं जैसे कि ईओडी चार्ट है। अगर आप इन्वेस्टर हो तो आपके लिए ईओडी जो चार्ट है वो आपको बहुत ही यूजफुल होने वाला है। उसके अलावा 2000 से भी ज्यादा स्क्रिप्ट के हम यहाँ पे pre calculated pivot and technical levels आपको प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। इस तरह से आपको pre calculated pivot and technical level मिल जाते हैं 2000 से भी ज्यादा एनएससी स्क्रिप्ट के, ठीक है। सो इसको भी हम समझेंगे किस तरह से यूज किया जाता है, ओके। ये सारे टूल्स ऐसे ही फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यूज करने मिलता है। लाइव चार्ट वगैरह है वो एक 3 दिन का आपका ट्रायल पूरा हो जाए उसके बाद एक छोटा सा सब्सक्रिप्शन कॉस्ट है जिसके बारे में भी आगे हम डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले ये समझते हैं स्ट्रेटजी क्या है, किस तरह से स्ट्रेटजी यूज होता है। फ्रेंड्स नॉर्मली क्या होता है, कि आप समझो कोई मूविंग एवरेज ले रहे हो, कोई और स्ट्रेटजी यूज कर रहे हो, या फिर समझो आप कुछ ऐसे कोई स्टडीज यूज कर रहे हो जिसको आपको मैन्युअली चार्ट के ऊपर ड्रॉ करना पड़ता है। तो नॉर्मली दिक्कत क्या होता है कि हमें सारा कुछ जो है, सारा डाटा मैन्युअली एनालिसिस करना पड़ता है। और होता ऐसा है कि अगर हम डाटा मैन्युअली एनालिसिस कर रहे हैं तो क्या होगा कि जब तक हम एनालिसिस हमारा कंप्लीट करेंगे उतने में तो वो प्राइस या वो Stock चल चुका होगा। उसकी वजह से दिक्कत ये होता है कि हमारा जो एंट्री है वो डिले हो जाता है। तो क्यों ना हम ऐसा करें कि हमारा जो है पूरा एनालिटिक पार्ट जो है वो कंप्यूटर से हम एनालिसिस करें, उसके बाद कंप्यूटर जो सिग्नल्स हमें दे रहा है उसके अकॉर्डिंग हम ट्रेड करें। उसको एनालिसिस खुद करना है। आप समझो प्रो सिग्नल एप्लीकेशन एक चार्टिंग टूल है जिसके ऊपर आपको रेडीमेड स्ट्रेटेजी लगाया हुआ मिल रहा है। उस स्ट्रेटेजी को आपको मैन्युअली इंटरप्रेट करना है कि कब आपको बाय लेना है, कब आपको सेल लेना है, ठीक है। Yes sir, Venkat sir, pro signal application के ऊपर निफ्टी और bank nifty के वीकली ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल है, उसको भी हम देखेंगे, ठीक है। फ्रेंड्स यहाँ तक सबको क्लियर है? Type C in chat box, आपको क्लियर है तो हम आगे बढ़े। आपका जितना अटेंशन होगा फ्रेंड्स आपके लिए यूजफुल होने वाला है, ठीक है। मार्केट में वरना क्या होता है कि हम अलग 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 स्ट्रेटजी को ढूंढते रह जाते हैं, नया नया स्ट्रेटजीज ट्राई करने में हमारे समय निकल जाते हैं और हम वो कंक्लूजन पे नहीं आते आ पाते हैं कि कौन सा स्ट्रेटजी हमारे लिए सही है या गलत है, या तो कौन सा स्ट्रेटजी यूज करना चाहिए, क्या कौन सा स्ट्रेटजी को किस तरह से यूज करना चाहिए, उसके पीछे के क्या लॉजिक है, क्या मनी मैनेजमेंट है, वो सारा कुछ जब हम नया स्ट्रेटजी अडॉप्ट करते हैं तब सीखना पड़ता है, ठीक है। सो इसलिए आप जितना अटेंड ये इसको अटेंशन से देखेंगे, जितना फोकस होके ये Webinar देखेंगे, अगला एक घंटा डेढ़ घंटा जो भी ये Webinar चले, ये जो है आपके ट्रेडिंग करियर में, आपके इंट्राडे ट्रेडिंग में वैल्यू ऐड करने वाला है, ठीक है। सो हम आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगर उसको भी देखेंगे सागर सर, आज कोई सिग्नल नहीं है, कल का सिग्नल चल रहा है, वैसे निफ्टी यहाँ पे पीछे मेरा चार्ट लगा हुआ है, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप हम देखते हैं किस तरह से ट्रेड किया जाता है प्रो सिग्नल एप्लीकेशन को, या तो किस तरह से उसको एनालिसिस करेंगे, ओके। सो फ्रेंड्स, जब भी आप चार्ट पे आते हो, ओके, पहला तो क्या होता है कि हमें चार्ट फाइंड करना होता है कि आप जो भी Stock को ट्रेड कर रहे हो, डायरेक्टली हर टैब के नीचे सर्च ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। हर टैब के नीचे यहाँ पे सर्च ऑप्शन है, आप क्या करेंगे, आपके Stock को सर्च करेंगे। जो भी Stock ये जो है, सपोज कि ये बैंक इंडिया है, तो नॉर्मली जो बैंक इंडिया लिखा है, ये जो Stock है ये कौन सा है, कैश का है, ठीक है। फ्यूचर का Stock होगा तो जैसे फ्यूचर में हम कुछ सर्च करते हैं, हम सर्च करते हैं निफ्टी, ठीक है, तो निफ्टी डैश आई लिखा है, उसके पीछे आई लिखा है, उसका मतलब है कि ये फ्यूचर का कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। अगर पीछे डबल आई लिखा हुआ है तो क्या है, नेक्स्ट मंथ कॉन्ट्रैक्ट है, मतलब नेक्स्ट फ्यूचर है, ठीक है। किसी में अगर ऐसे डबल आई है तो नेक्स्ट फ्यूचर है। नॉर्मली इसमें करंट मंथ फ्यूचर है। एमसीएक्स में आपको इस टाइप के से दिखेगा कि दोनों कॉन्ट्रैक्ट दिखेगा, ठीक है, कि सिल्वर माइक्रो है, ये रनिंग मंथ है, करंट मंथ है, और जो है सिल्वर डैश डबल आई, ऐसे आई लिखा है, मतलब कि ये नेक्स्ट मंथ फ्यूचर है, ठीक है, या नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट है। ओके, सो हम आ जाते हैं स्पॉट पे। ओके, फ्यूचर में हमने निफ्टी ले लिया है। ओके, तो निफ्टी का ये चार्ट मैं आपको जूम कर देता हूँ यहाँ पे ताकि आपको अच्छे से ये चार्ट दिख जाए, पूरा चार्ट दिख रहा होगा आपको। अभी देखिए प्रो सिग्नल एप्लीकेशन के ऊपर जैसे कि इस टाइप से एक सिंबल दिख रहा होगा, तो ये क्या है, ये हमारा बाय सिग्नल है। बाय सिग्नल होगा तो क्या होगा, एक ग्रीन कलर का बॉक्स होगा, उसमें व्हाइट कलर का एरो होगा। उसके अलावा एक लाइन चल रहा है, येलो लाइन, हमारा ये लाइन कौन सा है, ये स्टॉप लॉस लाइन है। ओके, नॉर्मली एक प्राइमरी स्टॉप लॉस होता है, उसके बाद ये लाइन जो है कंटिन्यूसली आगे चलता रहता है और आपका जो स्टॉप लॉस है मॉडिफाइड होता रहेगा, मतलब उसको हम बोलेंगे ट्रेलिंग एसएल, टीएसएल, ठीक है। उसके बाद है एक जो है आपको 200 बार ईएमए लाइन दिखता है, जो व्हाइट कलर का लाइन है वो क्या है, 200 बार का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, ठीक है। पहले आपको सारे टूल समझा दूं, आपके चार्टिंग सॉफ्टवेयर के ऊपर भी ये सारे टूल्स जो है मिल जाते हैं। ओके, नहीं मिलेगा तो क्या है, ये स्ट्रेटेजी जो चल रहा है वो, ठीक है। सो 200 बार का ईएमए लाइन है, 200 बार का ईएमए लाइन नॉर्मली हर एक्सपीरियंस ट्रेडर्स यूज करते हैं। मोस्ट ऑफ ट्रेडर्स के चार्ट के ऊपर आपको 200 बार का ईएमए लाइन मिल जाएगा। ओके, 200 बार का ईएमए लाइन नॉर्मली क्यों होता है, ट्रेंड क्या है, ट्रेंड क्या है, ट्रेंड बुलिश है कि बेरिश है, ठीक है। ट्रेंड क्या है उसको देखने के लिए हम क्या यूज करते हैं, हम 200 बार ईएमए लाइन का यूज करते हैं। ये जो प्राइस है, ये जो प्राइस चल रहा है, ठीक है, कैंडल्स जो है वो हमारा प्राइस चार्ट है, ठीक है। तो प्राइस अगर जो है 200 बार ईएमए लाइन के ऊपर चल रहा है, उसका मतलब कि जो ट्रेंड है वो क्या है, ट्रेंड जो है वो है बुलिश, ठीक है। ट्रेंड क्या है, ट्रेंड है बुलिश, ठीक है। उसी तरह से प्राइस अगर 200 बार ईएमए लाइन के नीचे चल रहा है तो ट्रेंड क्या है, बेरिश है। उसके बाद ये जो पूरा चार्ट चल रहा है, पूरा चार्ट आपको दिखेगा, वो चल रहा है फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे। फाइव मिनट टाइम फ्रेम का मतलब क्या हुआ कि जो कैंडल बन रहा है, एक एक कैंडल आप देख रहे हो, कोई पर्टिकुलर एक कैंडल्स बन रहा है, एक कैंडल जो है जो है वो कितने मिनट का है, एक कैंडल बनता है हर फाइव मिनट पे, ठीक है। उसके बाद आपको कौन सा Stock है वो नाम, Stock का नेम दिख जाता है, कौन सा फ्यूचर है उसका सिंबल नेम दिख जाता है। उसके बाद लास्ट ट्रेड प्राइस दिख जाता है, ठीक है। लास्ट ट्रेड प्राइस आपको दिखता है कि कौन सा लास्ट ट्रेड प्राइस चल रहा है। उसके अलावा वो लास्ट जो करंट बार बन रहा है ये अभी उसका ओपन हाई लो क्या है दिख जाता है। आज का किसी Stock का हाई क्या है, आज का किसी Stock का लो क्या है, वो टाइटल में आपको दिख जाता है। उसके अलावा यहाँ पे लाइक प्रो सिग्नल वर्जन, हमारा वेबसाइट एड्रेस, हमारा कस्टमर केयर नंबर, और उसके साथ साथ ये है डायरेक्टली मेरा व्हाट्सएप नंबर है, ठीक है। ये डायरेक्टली व्हाट्सएप नंबर मेरा यहाँ पे मिल जाता है कि आपको कुछ क्वेरी है तो आप क्या करें, आप डायरेक्टली मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये सारे टूल्स हम समझने से पहले ये स्ट्रेटेजी पे सिग्नल्स बनते कैसे हैं उसको पहले हमें समझना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, डायरेक्टली आपको पहले एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि ये स्ट्रेटेजी यूज कैसे होता है या स्ट्रेटेजी बनता कैसे है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, यहाँ तक क्लियर है? ओके, सो मेरा स्क्रीन दिख रहा होगा। हम जो स्ट्रेटेजी यूज कर रहे हैं प्रो सिग्नल एप्लीकेशन के ऊपर वो है swing high low breakout strategy. क्या है? ब्रेकआउट स्ट्रेटेजी हम यूज कर रहे हैं। और कौन सा ब्रेकआउट स्ट्रेटेजी है हम यूज कर रहे हैं? Breakout strategy. Okay, breakout strategy use कर रहे हैं, मतलब हम क्या फाइंड करते हैं चार्ट के ऊपर, स्विंग हाई और स्विंग लो। स्विंग लो किसी भी चार्ट के ऊपर डे हाई डे लो से अलग होता है swing high low. Swing high low कैसे बनता है? प्राइस का एक स्विंग होता है। कैसे कि प्राइस समझो कैसे ओपन हुआ, फिर एक हाई बनाया, वापस प्राइस थोड़ा सा नीचे आया, एक लो बनाया, वापस प्राइस ऊपर गया, वापस एक लो बनाया, वापस प्राइस ऊपर गया, वापस एक लो बनाया, ठीक है। तो हम क्या फाइंड करते हैं हर चार्ट के ऊपर इस टाइप के स्विंग हाई, ये है हमारा स्विंग हाई, हर चार्ट के ऊपर इस तरह से हम स्विंग हाई लो फाइंड करते हैं, ठीक है। स्विंग हाई लो फाइंड करते हैं और उसको मार्क कर लेते हैं। ओके, मार्क कर लेते हैं। समझो ये हमारा स्विंग हाई था तो ये हाई प्राइस को हम मार्क कर लेंगे, और ये लो था तो हम क्या करेंगे, ये लो प्राइस को हम मार्क कर लेंगे, ठीक है। चार्ट आइडेंटिफाई कर लेगा, स्ट्रेटेजी देख लेगा कि कहाँ पे स्विंग हाई है, कहाँ पे स्विंग लो है। उसके बाद अगर स्विंग हाई ब्रेक करेगा तो हम क्या करेंगे, हम बाय जाएंगे। अगर स्विंग लो ब्रेक करेगा तो हम क्या करेंगे, सेल जाएंगे, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा डिटेल में समझते हैं कि आप समझो ये कैंडल्स होता है, कैंडल्स कैसे बनता है, हम फाइव मिनट टाइम फ्रेम को यूज करते हैं। ओके, ये किस तरह से कैंडल बनता है, राइट, चार्ट के ऊपर। सो ऊपर का जो वीक है क्या होता है, हमारा हाई होता है, ठीक है, और नीचे का जो है ये क्या होता है, हमारा लो, राइट। ओके, उसके बाद ये जो बॉडी है, बॉडी में दो प्राइस और मेंशन होता है। अगर कैंडल ग्रीन कलर का है, अगर कैंडल इस तरह से ग्रीन कलर का है तो क्या होगा, ये जो प्राइस है ये होगा हमारा ओपन और ऊपर का प्राइस होगा वो होगा क्लोज। अगर ओपन क्लोज जो है ओपन से ऊपर है, मतलब कि कैंडल का कलर कैसा हो जाएगा, ग्रीन या जो भी कलर हमने सिलेक्ट किया है, ठीक है। तो हमारे लिए हर बार एक प्राइस बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है क्लोज, ठीक है। ओपन से भी ज्यादा, लो से भी या हाई से भी हमारे लिए क्लोज प्राइस ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ओके। सो हम क्या करेंगे, क्लोज को ज्यादा इंपॉर्टेंस देंगे। तो जब भी समझो एक कोई एक लो बनाया प्राइस ने, प्राइस ऊपर गया, एक हाई बनाया, ठीक है, तो ये जो हाई प्राइस है उसको हम आइडेंटिफाई कर लेंगे। क्या करेंगे, इसको, ये हमारा हाई है समझो, ठीक है। उसके बाद एक लो बनाया प्राइस ने और वापस प्राइस ऊपर आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, ये लो प्राइस को भी मार्क कर लेंगे, ठीक है, ये है हमारा लो, ओके। अब जब भी किसी पाँच मिनट टाइम फ्रेम में ये जो प्राइस है, ये जो प्राइस है अगर हाई के ऊपर क्लोज करता है पर्टिकुलर एक बार में, तो हम क्या करेंगे, हम जो है हमारा बाय एंट्री बनाएँगे। जब भी प्राइस इसके ऊपर ट्रेड करेगा तो हम क्या करेंगे, बाय एंट्री बनाएँगे और हमारा स्टॉप लॉस कहाँ पे प्लेस करेंगे, लो पे। आपको क्या दिखेगा, इस तरह से चार्ट के ऊपर एक येलो लाइन दिख जाएगा, ठीक है। हम लो के ऊपर हमारा स्टॉप लॉस लगा देंगे। फिर, फिर जैसे जैसे प्राइस आगे बढ़ता जाएगा, प्राइस क्या करेगा, उसी ट्रेंड में आगे बढ़ेगा, स्विंग हाई स्विंग लो, ठीक है। मतलब कि ये हमारा क्या है, हमारा बुलिश ट्रेंड है, ठीक है। बुलिश ट्रेंड का जहाँ से भी शुरुआत होता है उस प्राइस के अराउंड क्या करेंगे, हम एंट्री ले लेंगे, ठीक है। उसके बाद जो हमारा स्टॉप लॉस था उसको हम एवरी स्विंग लो पे ऐसे स्विंग कर ट्रेल करते जाएँगे, ठीक है। एक जगह पे ऐसा आएगा कि प्राइस जो है और ऊपर नहीं जा रहा है और क्या करता है, हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को हिट कर देता है। तो अब जब ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को प्राइस हिट करेगा तो यहाँ से आपको एक नया सिग्नल बनता हुआ दिखेगा, वो होगा सेल सिग्नल। मतलब कि ये जो स्ट्रेटेजी है वो कंटिन्यूस स्ट्रेटेजी है, मतलब एक पोजीशन आपका स्क्वायर अप होता है तो तुरंत बाद क्या है, दूसरा पोजीशन आपका बन जाता है, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, यहाँ से सेल करेंगे। तो सेल करेंगे तो सिंपल है, हमारा रूल क्या है, अगर हम सेल कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस हमारा ट्रेल होकर कहाँ पे चला जाएगा, स्विंग हाई पे, ठीक है। तो इसी तरह से आपको जो पूरा स्टॉप लॉस प्राइस है इस तरह से यहाँ से काट काटता हुआ, चार्ट को काटता हुआ इस तरह से ऊपर जाता हुआ दिखेगा आपको, ठीक है।
इस तरह से यहाँ से आपको प्राइस ऊपर जाता हुआ दिखेगा और वहाँ वो कौन सा होगा प्राइमरी एसएल हमारा स्विंग क्या होगा, स्विंग हाई, ठीक है। फिर वापस इसी डायरेक्शन में सेल सिग्नल्स को हम कंटिन्यूसली ट्रेड करते जाएंगे और ये जो हमारा स्ट्रेटेजी है वो आगे कंटिन्यूसली ऐसे चलता रहेगा, ठीक है। इस तरह से वापस हम स्टॉप लॉस को ट्रेल करते जाएंगे, जहां से स्विंग हाई ब्रेक करेगा वापस हम बाय कर लेंगे। सो इतना सिंपल सा स्ट्रेटेजी है, कंटिन्यू स्ट्रेटेजी है, कैरी फॉरवर्ड स्ट्रेटेजी है, मतलब कहीं पे भी हमारा पोजीशन जो है स्क्वायर अप होगा तो नया पोजीशन उधर से ही बन जाएगा, ठीक है। सो नॉर्मली फ्रेंड्स क्या होता है, आप ऐसा समझ लो कि this is the one kind of trend trading. Trend होता है तो क्या होता है, आइदर समझो तीन टाइप के हमारे पास ट्रेंड होते हैं, आइदर एक बुलिश ट्रेंड है, ठीक है, या होता है एक बेरिश ट्रेंड होता है, या होता है एक होता है sideways trend. Normally sideways trend में हम कुछ नहीं करते हैं या फिर कोई सिग्नल्स बने हैं तो उसको ट्रेड करेंगे, ओके। अदरवाइज हमारे पास 200 बार ईएमए लाइन होता है, उसको हम फॉलो करते करके आगे बढ़ते रहेंगे, ठीक है। अभी ट्रेंड बुलिश है या बेरिश हम कब पता करेंगे, एक बार स्विंग हाई स्विंग लो इस तरह से बनते जाएंगे तब हमें पता चलेगा कि ये ट्रेंड बुलिश है इस तरह से, या समझो ये ट्रेंड जो है बेरिश है, ट्रेंड बन जाएगा तब पता चलेगा, ठीक है। सो हमारा कोशिश कैसा है कि ट्रेंड की शुरुआत में जहां से ट्रेंड बन रहा है, या तो बुलिश ट्रेंड बन रहा है या फिर बेरिश ट्रेंड बन रहा है, वहीं से हम क्या करेंगे, वहीं से हम ट्रेड करें ताकि एक अच्छे डायरेक्शन में हमारा पोजीशन बना रहे, ठीक है। इसका अगर एग्जांपल देखना है तो हम प्रो सिग्नल एप्लीकेशन पे अगर लेटेस्ट चार्ट हम देखते हैं निफ्टी bank nifty का, ठीक है, इसको, ठीक है, लेटेस्ट अगर आप चार्ट देखोगे तो यह क्या है कि कंटिन्यूसली जो प्राइस है ऐसे बुलिश चल रहा है, राइट। कंटिन्यूसली प्राइस क्या कर चल रहा है, बुलिश चल रहा है। यहाँ पे बीच में एक सेल सिग्नल आया था, वापस प्राइस कहाँ पे जा रहा है, उसी डायरेक्शन में ऊपर जा रहा है। तो जहां से भी है हम क्या करेंगे, हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आगे कंटिन्यू कैरी फॉरवर्ड करते जाते हैं और उस ट्रेड में बने रहेंगे। इस टाइप से देखिए कि प्राइस यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस बहुत नैरो हो गया, ठीक है, और एक छोटा सा यहाँ पे सेल सिग्नल बन गया। अगर ये ट्रेड लिया है तो समझो यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस लगा है, राइट। तो नॉर्मली हम हम जब इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हैं तो हर स्ट्रेटेजी का एक सपोज कि कितना स्ट्रेटेजी कहाँ तक पीछे देखेगा कोई स्विंग हाई लो आइडेंटिफाई करने के लिए। तो हमारे लिए क्या होता है कि हमारे लिए दो घंटे का मतलब 60 मिनट का डाटा जो है, लास्ट 60 मिनट का डाटा हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उसके बेस के ऊपर हम जो है आगे सिग्नल्स बनाते जाते हैं। तो यहाँ पे ये नैरो रेंज हो गया एक, तो लास्ट 60 मिनट में स्विंग हाई लो का जो रेंज है वो बहुत कम हो गया, ठीक है। उसकी वजह से यहीं से एक सेल ब्रेकडाउन मिला, और ये ट्रेड बन गया। सो अगर हम कंटिन्यूसली ट्रेड कर रहे हैं तो रिस्क प्लानिंग से कंटिन्यूसली हमें सारे जो सिग्नल्स है उसको ट्रेड करना पड़ेगा। ओके सो फ्रेंड्स यहाँ तक क्लियर है आपको सबको जो मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, क्या वो सही डायरेक्शन में जा रहा है, आप समझ पा रहे हो फ्रेंड्स? क्या आपको क्लियर है? Type C in chat box, chat आपके लिए ओपन है। क्वेश्चन कुछ है तो वो भी आपको यहीं पे दे देना है, ठीक है। Type C in chat box अगर आपको क्लियर है तो। कहीं पे ऐसा लग रहा है कि आपको समझ में नहीं आया, मैं या तो मैं हो सकता है आपको अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाया, तो यहाँ पे आप मुझे चैट में दे दो, मेरा पूरा कोशिश रहेगा कि आपको अच्छे से उसको समझाऊं, ठीक है। ओके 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 क्लियर है, ठीक है। सो ओके, हमने बाई सेल सिग्नल्स देखे थे चार्ट के ऊपर, तो कैसे बनते हैं वो भी देखा था कि कब बनेगा बाई सिग्नल्स। बाई सिग्नल तब बनेगा जब ये येलो लाइन है, येलो लाइन है प्राइस को काट के ऊपर से नीचे आएगा, ठीक है। तो इस क्रॉसओवर पे एक बाय सिग्नल बनेगा और वहां पे एक प्राइस भी होगा, क्या होगा, वहां पे एक प्राइस भी होगा, बाय प्राइस। और वो बाय प्राइस आपको कहाँ पे दिखेगा, पांच मिनट का ये जो चार्ट है उसके ऊपर भी ये प्राइस दिखेगा आप, ठीक है। सो ये हमारा बाय सिग्नल है। तो ये बाय जब करेंगे तब जो नीचे का येलो लाइन है वहां पे होगा हमारा स्टॉप लॉस, हमें वो स्टॉप लॉस लगाना है और वो पोजीशन उसमें बनाना है, ठीक है। सो जब भी हम किसी Stock में बाय या सेल कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस बहुत इंपॉर्टेंट टूल है जिसको हमें फॉलो करना है। आप समझो कि आप अभी ये बाय सिग्नल आया था 22,115 से, ओके, और हमारा स्टॉप लॉस जो था वो स्टॉप लॉस करीब था 22,082 अराउंड, ठीक है, 22,082 अराउंड हमारा एक ये स्टॉप लॉस यहाँ पे बना हुआ था, right. Just okay, just a minute, नहीं ये या ओके 22,000 अराउंड का ये प्राइस है जहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस बना हुआ था। तो आप समझो कि जब ये ट्रेड हम ले रहे थे तो यहाँ पे एक सौ पंद्रह रुपए का हमारा क्या बन रहा था, स्टॉप लॉस बन रहा था। तो जब भी आप ट्रेड जब भी आप ट्रेड करते हो सागर सर हम देखते हैं, ठीक है ना, प्रीवियस सिग्नल से देखिए, प्रीवियस सिग्नल्स होता है ना तो उसको कैसे ट्रेड किया जाता है उसको भी मैं आगे आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। सो, यहाँ पे क्या था कि हमें कितना एसएल मिला, 115 पॉइंट का स्टॉप लॉस मिला था। अभी अगर समझो आप एक निफ्टी ट्रेडर है और आप कंटिन्यूसली निफ्टी फ्यूचर को ट्रेड कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या है आपके पास 115 रुपए का स्टॉप लॉस है इनिशियल, जब ने जब आपने ट्रेड किया था। अभी जब आप बात करेंगे तो अभी क्या है, अभी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आ गया हमारा 22,081 अराउंड। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस रह गया है करीब करीब 25 पॉइंट अराउंड का, ठीक है, जो इनिशियली कितना था 115 पॉइंट का। लेकिन जब आप ट्रेड कर रहे हैं तो हमारा रिस्क कहाँ से काउंट करेंगे, 115 से। आप समझो कि अगर 115 रुपए का आपका स्टॉप लॉस है, ओके, सो क्या करेंगे हम, निफ्टी का लॉट साइज क्या है फ्रेंड्स, राइट, निफ्टी का लॉट साइज क्या है, जो भी Stock हो या फ्यूचर हो, ठीक है, तो stop loss point, stop loss SL point कितने पॉइंट का एसएल आ रहा है, सिंपल समझो कि रिस्क मैनेजमेंट हमें करना है तो क्या कैसे रिस्क मैनेज करेंगे। नॉर्मली जब भी कोई स्क्रिप्ट ट्रेड कर रहे हो इंट्राडे में आपके टोटल कैपिटल का दो परसेंट से बड़ा स्टॉप लॉस किसी भी स्क्रिप्ट में नहीं लेना चाहिए। अगर समझो आप बाय कर रहे हो तो आपका जो भी स्टॉप लॉस पॉइंट आ रहा है वो स्टॉप लॉस कंपलसरी आपको लेना है, लेकिन वो स्टॉप लॉस अगर आपके स्टॉप लॉस क्राइटेरिया में, मतलब आपके कैपिटल के दो परसेंट वाले क्राइटेरिया में फिट नहीं बैठ रहा है तो हम वो ट्रेड नहीं करेंगे। तो फॉर्मूला क्या है कि किस तरह से हम रिस्क को कैलकुलेट करेंगे, SL point into into lot size या तो क्वांटिटी क्या है, इनटू लॉट साइज। तो कितना हुआ, अभी आप समझो कि हमारा इसका 50 का लॉट साइज है, ठीक है, निफ्टी का 50 का लॉट साइज है, तो हम क्या करेंगे 115 इंटू फिफ्टी, ओके, 5750 का इनिशियल रिस्क आ रहा है एक लॉट पे, ओके। और हम टोटल एसेट कितने रुपए का ट्रेड कर रहे हैं, अभी जो ट्रेड चल रहा है समझो बाईस हजार एक सौ पंद्रह इंटू फिफ्टी, ठीक है। तो ये जो एसेट है, टोटल एसेट कितने लाख का है, ग्यारह लाख का एसेट है। ब्रोकर हमें हो सकता है कि ढाई लाख में ट्रेड करने दे दे, लेकिन वो एसेट कितने रुपए का है, ग्यारह लाख का एसेट है फ्रेंड्स। तो हर स्क्रिप्ट में आपका जो रिस्क बनेगा, स्टॉप लॉस बनेगा, वो टोटल एसेट वैल्यू का दो परसेंट से ज्यादा नहीं होगा, ठीक है। प्रो सिग्नल एप्लीकेशन के ऊपर भी आप देखोगे तो नॉर्मली जो स्टॉप लॉस होगा वो टोटल एसेट वैल्यू का दो परसेंट से बड़ा नहीं होगा। तो हो सकता है आपके आपके अकाउंट में एक लाख रुपए का कैपिटल है तो पांच हजार रुपए स्टॉप लॉस आपके लिए बहुत बड़ा है, तो आपको क्या करना चाहिए, ये ट्रेड नहीं लेना चाहिए। लेकिन जो भी ट्रेड करो आपके कैपिटल का दो परसेंट से बड़ा रिस्क उसमें नहीं लेना है, ठीक है। सो ये हो गया हमारा मनी मैनेजमेंट रूल्स कि जब भी हम ट्रेड करेंगे स्टॉप लॉस पॉइंट देखेंगे। अभी समझो इसका स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हो जाता है तो नया सेल एक यहाँ से सेल सिग्नल बनेगा, ठीक है, यहाँ से एक सेल सिग्नल बनेगा। और स्टॉप लॉस पॉइंट कितना रह गया है, स्टॉप लॉस पॉइंट रह गया हमारा twenty two thousand eighty one, ठीक है। तो हमारा बाय प्राइस था समझो twenty two thousand one hundred fifteen minus twenty two thousand eighty one. अभी स्टॉप लॉस पॉइंट है thirty four point, thirty four point into fifty, मतलब यहाँ पे अगर स्टॉप लॉस हिट भी होता है तो स्टॉप लॉस होगा ओनली सत्रह सौ रुपये अराउंड का, ठीक है।
सो ऑलवेज जब भी स्टॉप लॉस भी हिट होगा तो स्ट्रेटेजी क्या करेगा, आपका जो स्टॉप लॉस है आपको ट्रेल करा देगा ताकि आप जो है मिनिमम रिस्क में निकल जाए, ठीक है। सो ये कैसा हुआ, नॉर्मली हम क्या करते हैं एज ए ट्रेडर, हम जब स्टॉप लॉस देने की बात आती है तो एक बड़ा सा स्टॉप लॉस लेके चलते हैं, या फिर हम तब तक वेट करते हैं जब तक हमारा अकाउंट वाइप आउट नहीं हो जाता है, राइट। लेकिन यहाँ पे आपको एक नया कंसेप्ट दे रहा हूँ कि अगर आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ले रहे हो तो आप क्या कर सकते हो, मार्केट के साथ बार्गेनिंग कर सकते हो किसी चीज को बेचने के लिए या फिर खरीदने के लिए, ठीक है। किसी चीज को बेचना या खरीदना, आपने सेल किया है तो आपको ऑफकोर्स बाय करना पड़ेगा, तो एक अच्छे प्राइस पे आपको या तो नुकसान में भी है तो कम नुकसान में आप बाय करेंगे। वो कैसे बार्गेनिंग कर सकते हो बाजार के साथ, आप स्टॉप लॉस ऊपर ले जाके, ठीक है ना। किसी चीज को हम बेच रहे हैं या खरीद रहे हैं, राइट, यहाँ पे हमने खरीदा है तो हम इसको बेचेंगे, तो बेचेंगे तो बार्गेन करके बेचेंगे बाजार के साथ। ट्रू कैसा है, सही या गलत है friends, is it true? Trailing stop loss simple ऐसा है कि हम क्या करेंगे, बाजार के साथ बार्गेनिंग करेंगे कि हम लॉस इतना नहीं देंगे, मुझे तो इतना ही देना है और जितना कम हो सके उतना कम लॉस देना है, राइट। यहाँ पे है, अभी आप है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज कर रहे हैं आप, क्या आप trailing stop loss concept use कर रहे हैं? अगर यूज कर रहे हैं टाइप वाई, अगर नहीं यूज कर रहे type N, no. Okay, great great great, काफी सारे यूजर है, काफी सारे यूजर है जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज कर रहे हैं, ठीक है। सो वंस अगेन समझो बाय बनेगा तो बाय बनेगा तो हमारा बाय सिग्नल है, उसके साथ साथ स्टॉप लॉस होगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो चार्ट के ऊपर इस टाइप से जो है कुछ ट्रायंगल दिख रहा है। नॉर्मली क्या होता है, कुछ ट्रेडर से उसको ऐसे समझ लेते हैं कि ये आपको बाय सेल बाय सेल करने के लिए दिया हुआ है, तो ये आपको एक्चुअल बाय सेल के नहीं लिए नहीं है। लेकिन अगर आपका प्रॉफिट बन रहा है, आपने 22,115 से बाय किया था और आपका स्टॉक यहाँ पे आपका प्रॉफिट बन रहा है, तो बाय सिग्नल में जब बाय किया है तो जो रेड ट्रायंगल जो है वो आपके प्रॉफिट बुकिंग के लिए है। और जैसे हम बात कर रहे थे सागर सर कि हम कल का ट्रेड है उसमें आज एंट्री कर सकते हैं, ठीक है, कल का ट्रेड है उसमें आज एंट्री कर सकते हैं। अगर मार्केट का डायरेक्शन समझो बुलिश है और कोई बुलिश सिग्नल पहले से बना हुआ है और उसमें इस तरह से कोई ग्रीन ट्रायंगल बन रहा है, तो ये ग्रीन ट्रायंगल क्या होता है, आपका री एंट्री के लिए होता है। री एंट्री जब करेंगे तो क्या होगा, वो रिस्की हो सकता है, ठीक है। री एंट्री जो है आपका रिस्की हो सकता है, बट जब भी बाय सिग्नल है और नीचे कोई ग्रीन ट्रायंगल बना है तो आप यहाँ से री एंट्री करके जा सकते हो। समझो ये ट्रेड कल का था, ये कल का बाय बना हुआ था और आज हमें कोई ट्रेड लेना है तो यहाँ से री एंट्री कर सकते थे येलो लाइन का स्टॉप लॉस लगा के। वापस जब भी आपका एंट्री बन रहा है वहाँ पे आपको क्या करना है, पहले आपको देखना है कि जो येलो लाइन है वो स्टॉप लॉस कितना आ रहा है, वो स्टॉप लॉस आपके मनी मैनेजमेंट रूल्स में सेट हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। सो नॉर्मली मैं ऐसा कोशिश करता हूँ या तो मैं ऐसा सजेस्ट करता हूँ कि आपने पहले ट्रेड में प्रॉफिट लिया है तो ही री एंट्री करें, फ्रेश एंट्री के लिए वेट करें, इस टाइप का कोई फ्रेश सिग्नल बने तभी फ्रेश एंट्री करें, बीच में कहीं से ऐसे ना करें, ठीक है। तो अभी ये कैसे था, ये जो एक बाय का सिग्नल आया था उसके बाद रेड ट्रायंगल बना, रेड ट्रायंगल एक अच्छे प्राइस पे बन रहा था, तो ये सारे ऑप्शन ऐसे हैं कि जहाँ पे हम प्रॉफिट बुक कर सकते थे, ओके। उसके बाद एक ग्रीन ट्रायंगल बने हैं, वापस से बाय का सिग्नल है तो री एंट्री के लिए हम ग्रीन ट्रायंगल का यूज कर सकते थे। उसके बाद काफी सारे यूजर ऐसे हैं जिनका क्वेरी होता है कि सर यहाँ पे कैंडल्स देखेंगे, ठीक है, तो कैंडल्स भी कुछ अलग तरीके का दिखेगा, कहीं पे रेड कलर है, कहीं पे येलो कलर है, कहीं पे ब्लू कलर है, ठीक है, फिर ग्रीन कलर है। सो फ्रेंड्स नॉर्मली चार्टिंग में कैसा होता है कि हम दो कलर लेके चलते हैं, या तो ग्रीन होगा, रेड होगा, या तो व्हाइट है, ब्लैक है, राइट। सो ये जो कैंडलस्टिक आप देख रहे हो ये मोटिव मॉडिफाइड हेंकिन आशी कैंडल्स है, मतलब कि ये जो स्ट्रेटेजी चल रहा है वो अपने आप में कैंडलस्टिक है, वो अपने आप में एक स्ट्रेटेजी है, ठीक है। मतलब कि टॉप ऑफ द ट्रेंड, जब प्राइस बुलिश होगा और एक रिवर्सल दिख रहा होगा, एक रिवर्सल दिख रहा होगा, तो प्राइस क्या होगा, प्राइस का जो है ऐसे येलो बनने लग जाएगा। अगर कंटिन्यूसली येलो कैंडल बन रहा है तो रेड फॉर्म होगा, रेड के बाद कंटिन्यूस ऐसे पूरा एक कैंडल, सारे कैंडल रेड बनने लग जाएँगे। सो उस अराउंड आप क्या ध्यान रख सकते हो कि हो सकता है कि यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग मिल जाए, तो आपको अर्ली पाँच दस मिनट पहले पता चल जाएगा कि यहाँ से रिवर्सल आ सकता है। उसी तरह से जब प्राइस बेरिश चल रहा था, समझो प्राइस गिर रहा था, उसके बाद इस तरह से ब्लू कैंडल बन रहा है, तो ब्लू कैंडल्स का मतलब ऐसा होता है, ब्लू कैंडल जो है बॉटम ऑफ द ट्रेंड, या तो ऊपर से बेरिश आ रहा था, उसके बाद जब रिवर्सल बनेगा तो पहले ब्लू कैंडल्स दिखेगा, फिर वो कैंडल्स ऐसे ग्रीन में कन्वर्ट होता चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे येलो बने, उसके बाद एक ट्रायंगल दिया, फिर रेड बन गया, ठीक है। सो हमें पंद्रह मिनट पहले से पता रहता है कि यहाँ से रिवर्सल हो सकता है, तो उस कंडीशन में अगर हमारे पास कोई कोई पोजीशन है तो थोड़ा हम प्रिपेयर रह सकते हैं प्रॉफिट बुक करने के लिए या एग्जिट करने के लिए, ठीक है। सो फ्रेंड्स यहाँ तक क्लियर है। ऑलमोस्ट मैंने प्रो सिग्नल एप्लीकेशन को कैसे यूज किया जाता है, सारे टूल्स को डिस्कस कर लिया है, ठीक है। अभी देखिए कि यहाँ पे एक सेल सिग्नल बन गया है, राइट। जैसे कि मैं क्या होता है इसमें अगर ऐसे ये जो पेन टूल ऑन ओपन कर दिया है ना स्मार्ट बोर्ड पे, तो चार्ट अपडेट नहीं होता है क्योंकि एक और लेयर बन जाता है इसके ऊपर, इसलिए, ठीक है। सो चार्ट मैंने अपडेट कर लिया है। अभी अगर हम देखेंगे तो क्या है कि देखिए यहाँ से क्या बना, एक सेल सिग्नल बना। सेल सिग्नल कोई बन रहा है तो क्या होगा, ये twenty two thousand seventy one से, ठीक है, सेवेंटी वन से सेल बना। सेल बनेगा तो क्या होगा, येलो लाइन प्राइस को क्रॉस करके ऊपर जाएगा, इस तरह से एक बॉक्स बनेगा रेड कलर का, उसमें एक व्हाइट एरो होगा, साथ में प्राइस होगा, और वो प्राइस कहाँ पे दिख जाएगा, ये फाइव मिनट के मैसेज बोर्ड पे। तो ये क्या बना हुआ है, ये बना है हमारा सेल सिग्नल, ठीक है। अभी दस मिनट पहले बना है, ओके। सो अभी समझो अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हो, काफी सारे ऑप्शन ट्रेडर है, तो आप क्या कर सकते हो, जब निफ्टी या bank nifty में जब सिग्नल बनता है तो आप उसके अंडरलाइंग एसेट के ऑप्शन के ऊपर ध्यान रख सकते हैं। यहाँ पे सेल बना twenty two thousand seventy one से, तो हम क्या करेंगे twenty two thousand one hundred या फिर 22,000 का जो है पुट ऑप्शन पे ध्यान रख सकते हैं। अगर उसमें सिग्नल बनेगा तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, इसको बाय करेंगे, ठीक है। देखिए राइट, वहां पे एक सिग्नल्स बना है, सो हम इस ऑप्शन के ऊपर ध्यान रखेंगे। अगर इस ऑप्शन में भी ये ऑप्शन यहाँ से रिवर्स होना चालू हो गया है, ठीक है, अगर थोड़ा सा bank nifty में और डाउनफॉल आएगा तो इसमें क्या होगा, आपको एक जो है सिग्नल्स दिख जाएगा करीब इस प्राइस के अराउंड, ठीक है। अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं तब क्या कर सकते हैं, उस एसेट का ऑप्शन के ऊपर वॉच रख सकते हैं और ऑप्शन में जब सिग्नल बन जाए तब ट्रेड करेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, एक सौ सत्रह रुपए का सेल का स्टॉप लॉस है, मतलब कि अगर प्राइस क्लोज होगा 117 के ऊपर तो यहाँ पे बाय बन जाएगा और स्टॉप लॉस होगा करीब हमारा 60 और सॉरी 80 टू 100 के बीच में यहाँ पे, ठीक है, राइट। उसी तरह से हम दूसरा ऑप्शन देख लेते हैं 22,000 का, ठीक है, 22,000 का पुट, ओके। सिमिलर वे से उसी में भी प्राइस अभी 65 अराउंड ट्रेड कर रहा है, 73 के ऊपर ट्रेड करेगा तो यहाँ पे इसमें आपको एक बाय सिग्नल बनता हुआ दिखेगा, ठीक है। सो अभी ये जो प्राइस है twenty two thousand eighty one around trade कर रहा है। प्राइस अगर समझो और यहाँ पे bank nifty में अगर ट्वेंटी थर्टी पॉइंट्स का फॉल यहाँ पे दिखेगा तो वापस वहाँ पे आपको ऑप्शन में सिग्नल्स मिल जाएगा। तो आप क्या कर सकते हो कि जब भी कोई आपकी अंडरलाइंग एसेट में सिग्नल बनता है तो at the money, at the money call या पुट, अगर निफ्टी या bank nifty सेल बना हुआ है तो आप एट द मनी पुट के ऊपर वॉच रखें, उसमें जब भी बाय बन जाता है तो आप क्या करेंगे, उसको ट्रेड करेंगे, ठीक है। उसी तरह से अगर समझो जब भी कोई सिग्नल्स बनेगा, समझो निफ्टी में सेल बना है तो हम क्या करेंगे, पुट बाय करेंगे। निफ्टी में बाय बना है तो हम क्या करेंगे, कॉल बाय करेंगे, लेकिन कौन सा वाला, एट द मनी वाला, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ तक सबको क्लियर है? डेफिनेटली सागर सर फ्यूचर का चार्ट कंपलसरी देखना है, ठीक है ना, फ्यूचर का चार्ट कंपलसरी देखना है, ब्लाइंडली ऑप्शन को ट्रेड नहीं करेंगे। ऑप्शन हमें अभी देखिए कि निफ्टी जो है, ये निफ्टी है, ठीक है ना, ये निफ्टी है, यहाँ से ये निफ्टी है, ठीक है ना, ये निफ्टी सेल बन रहा है यहाँ पे, right. So Nifty already sell बना है तो हम वॉच रखेंगे कि उसी अराउंड ट्वेंटी टू थाउजेंड के अराउंड का कोई भी ऑप्शन है उसके ऊपर हम वॉच रखेंगे और जब भी उसमें सिग्नल बनेगा उसको ट्रेड कर लेंगे, है ना। उसमें सिग्नल आ ही जाएगा अगर आप देखेंगे तो, ठीक है, यहाँ पे सिग्नल आ ही जाएगा कि जैसे ही आप देखिए, अभी आप टर्मिनल पे रखिए, ठीक है, आप अपने वॉच लिस्ट में रखिए बाईस हजार एक सौ का पुट, एक सौ सत्रह के अराउंड या उसके ऊपर जब भी ट्रेड करेगा यहाँ पे एक बाय सिग्नल बन जाएगा आपको, ठीक है। हम उसी तरह से bank nifty को देख लेते हैं। ओके, स्टिल bank nifty जो है ट्रेड कर रहा है forty eight thousand three hundred six, right, forty eight thousand three hundred six trade कर रहा है। हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस क्या है, forty eight thousand two hundred eighty, मतलब कि forty eight thousand two hundred eighty के नीचे क्लोज देता है तो इसमें भी सेल सिग्नल दिखेगा, ठीक है। सो अभी बाय किया हुआ है तो टू एटी अराउंड हमारा स्टॉप लॉस है। अभी आप समझो, अभी आप समझो कि नॉर्मली किसी स्ट्रेटेजी के ऊपर हम ट्रेड कर रहे हैं या खुद ट्रेड ले रहे हैं, किसी स्ट्रेटेजी के ऊपर हम ट्रेड कर रहे हैं या अपने आप ट्रेड कर रहे हैं, सबसे बड़ा दिक्कत क्या होता है, forty eight thousand two hundred ninety से ट्रेड किया है ना, समझो हमने स्टॉप लॉस लगाया है वन हंड्रेड का, forty eight thousand one hundred, फिर हम क्या करेंगे उसी के अराउंड स्टॉप लॉस लगा के होल्ड करेंगे। हम मार्केट के साथ कभी भी स्टॉप लॉस के लिए बार्गेनिंग नहीं करते हैं। इस केस में यहाँ पे क्या होगा, आपका स्टॉप लॉस आ जाएगा forty eight thousand two hundred eighty, right. वो स्टॉप लॉस क्या पे दिखेगा आपको, स्टॉप लॉस जो आपको दिखेगा यहाँ पे trailing stop loss five minute के मैसेज बोर्ड के ऊपर भी। सो, अभी अगर इस ट्रेड का स्टॉप लॉस भी हिट हो जाता है टू एटी अराउंड, तो आपका लॉस कितना होगा पर पर लॉट ओनली टेन पॉइंट, ठीक है, in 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 bank Nifty.
ठीक है। सब इस तरह से हर स्क्रिप्ट के ऊपर उसके ऑप्शन के ऊपर वॉच रखेंगे, उसकी अंडरलाइंग एसेट का जो डायरेक्शन है उसी डायरेक्शन में कॉल या पुट को ट्रेड करेंगे, ठीक है। सो फ्रेंड्स यहाँ तक क्लियर है? कुछ क्वेरी है यहाँ तक? क्वेरी है आपका कोई या आगे बढ़े हम? ठीक है। जहाँ पे भी समझो यहाँ पे इस टाइप के ट्रेड में जहाँ पे हम ढाई हजार का या तीन हजार का स्टॉप लॉस ले लेते हैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ, यहाँ पे अगर स्टॉप लॉस भी हिट करेंगे तो ओनली दो सौ पचास रुपए के नुकसान में हम बाहर आ जाएँगे। सो अगर समझो मार्केट में प्रॉफिट हो रहा है या नहीं हो रहा है, उससे भी बड़ा क्या है कि जितना हो सके लॉस कम करें, right. Stop loss short term आपका व्यू क्या है MD Harish sir? Short term में आपका व्यू क्या है, मतलब वीकली, दो दिन, तीन दिन, पांच दिन, पंद्रह दिन, शॉर्ट टर्म मतलब क्या? शॉर्ट टर्म मतलब क्या? Okay weekly, okay weekly. Venkatesh sir अगर आपका व्यू समझो तीन महीने का है तो आपको चार्ट जो है ना सिंपल क्या करना पड़ेगा, आपका चार्ट जो है ना उसको आपको क्या करना है, आपको जो चार्ट है वो लेना है डेली, ठीक है ना। आपका दो महीने तीन महीने का व्यू है तो अगर शॉर्ट टर्म व्यू है, वीकली का समझो आपको व्यू है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपका टाइम फ्रेम जो चेक करना है वो कौन सा होगा, टाइम फ्रेम जो है वो होगा आपका आपका आवरली और डेली, ठीक है। आवरली टाइम फ्रेम नॉर्मली आपका समझो तीन चार दिन पाँच दिन या वीकली का व्यू आवरली टाइम फ्रेम से आप ले सकते हो। तो उसको कैसे ट्रेड करेंगे, देखिए swing high low breakout strategy पे जितना आपका व्यू लंबा है ना उतना आपका स्टॉप लॉस लंबा होगा, उतना आपको टारगेट भी बड़ा मिलेगा, ठीक है। अगर bank nifty के केस में आप देखो कि यहाँ पे आपको तीन टाइम फ्रेम दिखता है चार्ट के ऊपर, पांच मिनट है इंट्राडे के लिए है, फिफ्टीन मिनट है BTST kind of trade आपको होल्ड करना है तो, और आपका लॉन्ग टर्म आपको कोई या तो समझो आपका एक दिन से लेके वीक का अगर आपका व्यू है कुछ आपको ट्रेड करना है तो आवरली टाइम फ्रेम को कंपलसरी देखना चाहिए। एमडी सर देखिए कैसे है कि आपने निफ्टी ट्रेड करना शुरू किया फाइव मिनट टाइम फ्रेम से, 48,290 से आपने किसी Stock में ट्रेड लिया है या किसी फ्यूचर में ट्रेड लिया है, तो आपको क्या देखना है, 15 मिनट और आवरली भी देखना है। अगर 15 मिनट और आवरली टाइम फ्रेम में बुलिश है तो आप क्या करेंगे, इस पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं। कब तक, जब तक आपका जो है आवरली का स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं हो जाता। अगर आपका वीकली लॉन्ग टर्म प्लानिंग है, आपका पांच दिन का एक वीक का प्लानिंग है, तो आप क्या करेंगे, आवरली टाइम फ्रेम में जो डायरेक्शन है उसी डायरेक्शन में आपका पोजीशन होल्ड करेंगे और आपको स्टॉप लॉस कौन सा फॉलो करेंगे, आवरली वाला। पांच मिनट में बार बार ऐसे सिग्नल बदलते रहेंगे, बुलिश आया फिर बेरिश आया, वापस बुलिश आया, ठीक है। लेकिन आवरली में इतने सिग्नल्स नहीं बदलेंगे। आवरली में आप देखेंगे तो ये सिग्नल्स कब का चल रहा है, कि पिछले ट्रेडिंग डेज से चल रहा है, राइट। अगर आप ऐसा किसी ट्रेडर्स का मानना है कि अभी bank nifty में मेजर सपोर्ट लेवल क्या बन सकता है, तो उसका सपोर्ट लेवल है forty seven thousand 47,340, ये डायनेमिक सपोर्ट लेवल है, ये स्विंग लो है हमारा आवरली टाइम फ्रेम का। मतलब तब तक लॉन्ग टर्म, मतलब पाँच सात दिन दस दिन के लिए बेरिश नहीं बन, बन सकता जब तक 47,340 के नीचे ट्रेड ना करे, ठीक है। सो आप क्या कर सकते हो, आवरली टाइम फ्रेम को देख सकते हो जब भी आपको कोई पोजिशनल ट्रेड लेना है तो। फ्रेंड्स यहाँ तक क्लियर है सबको? सो क्या है ओवरऑल, क्या लग रहा है आपको, किस क्या है आपका व्यू, मुझे थोड़ा फीडबैक दीजिए कि ये प्रोडक्ट कैसा है, कुछ भी आपको दिक्कत है अनिल सर, तो आप मुझे मेल डाल दो, ठीक है ना। और उसके अलावा मेरा डायरेक्ट नंबर है, ये वाला मेरा व्हाट्सअप नंबर है, मैं आप लोगों के साथ, राइट, अगर समझो सपोर्ट टीम से भी हम इतना ट्रेनिंग उनका भी करते हैं, अ, उतना ट्रेनिंग हम उनका भी करते हैं, राइट। अगर कुछ सपोर्ट टीम से आपको कुछ दिक्कत है तो उसके लिए भी डायरेक्टली मेरे से बात करो, right. We have no tolerate policy, ठीक है। मतलब कि आप जो है आपका सर्विस हमारे लिए बहुत ही यूजफुल है, right. We are ISO certified company, right. और हमें जो आईएसओ सर्टिफिकेशन मिला है वो है कस्टमर सपोर्ट के लिए। सो, हम उसमें किसी भी टाइप का हम टॉलरेट नहीं करेंगे। अगर आपको कुछ क्वेरी है तो आप डायरेक्टली मुझे दे दो, है ना। इसीलिए जो है मैंने मेरा नंबर यहाँ पे दिया हुआ है, राइट। काफ़ी सारे नए यूज़र होंगे, मैंने डायरेक्टली जो है आपको एक्सप्लेन करना यहाँ पे चालू कर दिया, राइट। सो आप समझो फ्रेंड्स, आप हो सकता है कुछ लोग ये मुझे नहीं पहचानते होंगे। फ्रेंड्स मेरा नाम है Mahesh Bawaliya, I am a founder and CEO of RGTS software, ठीक है। जो ये प्रोडक्ट आप देख रहे हो, स्ट्रेटेजी देख रहे हो, वो मेरा ही समझो काफ़ी सारा इसमें कंट्रीब्यूशन है। उसके अलावा मेरे कुछ ट्रेडर्स हैं, उनके भी फीडबैक्स है हमारे पास। स्ट्रेटेजी जो पूरा है मेरा डिजाइन किया हुआ है, ओके। एप्लीकेशन जो है, सो इस स्ट्रेटेजी को लेके, swing high low breakout strategy को लेके मैंने समझो पिछले चौदह साल से काम कर रहा हूँ, राइट, इस स्ट्रेटेजी पे। सो इस स्ट्रेटेजी का पॉजिटिव नेगेटिव सब कुछ मुझे पता है। कुछ भी क्वेरी है आप डायरेक्ट आइए मेरे पास, है ना। तो सेल सिग्नल होगा तो उसका पुट बाय कर सकते हैं Sagar sir, at the money put buy कर सकते हैं। जिस लेवल से भी समझो, यहाँ पे 48,000 का ये लेवल है ना, 48,000 का लेवल है, 48,208 से समझो यहाँ पे सेल बनता है, ऐसा समझ लो, ठीक है। तो ये सेल अगर बनता है यहाँ पे तो कैसा होगा कि 200 या फिर उसके अराउंड का, राइट, 200 का या उसके अराउंड का कोई जो पुट है, ठीक है ना, तो उसको आप बाय कर सकते हो। लेकिन कब सेल बनेगा तब, ठीक है, अभी नहीं, सेल बनेगा तो करेंगे, राइट।
सेल बनेगा तो करेंगे। देखिए ऑप्शन में देख रहा हूँ किसी में भी नहीं है, क्योंकि जब तक उसमें आपको अच्छा रैली नहीं दिखेगा, अंडरलाइंग एसेट आपका जो निफ्टी है, ठीक है ना, निफ्टी में अच्छा रैली, सॉरी ओके, ये निफ्टी का two twenty one thousand seven hundred का call, okay okay just twenty two thousand, okay ये ट्वेंटी टू थाउजेंड का पुट है, राइट, ये किसी में नहीं दिखेगा। अब देखिए निफ्टी में भी तो लाइक उतना अच्छा सिग्नल नहीं है, right. Sure sir, MD sir sure, जो भी सजेशन है आ, उसको मुझे आप दे दीजिए। उस पर डायरेक्टली बीटीएसटी तो नहीं दे रहे, फिलहाल नहीं दे रहे, राइट। आपको बीटीएसटी ले सकते हो, लेकिन बीटीएसटी कैसे करेंगे एमडी सर, बीटीएसटी कैसे करेंगे? बीटीएसटी करने का सिंपल तरीका ऐसा है, देखिए ये सेल है, पहले तो मेरा लाइक स्ट्रेटेजी के पीछे का माइंडसेट समझना बहुत जरूरी होता है। जो भी स्ट्रेटेजी प्रोवाइडर है या किसी का भी आप स्ट्रेटेजी यूज करते हो, तो मेरा माइंडसेट कैसा है इस स्ट्रेटेजी के पीछे कि पहला तो अपना ट्रेड को कैरी फॉरवर्ड ना करे। कब तक ना करे? जब तक आप जो है, जब तक आप जो है उसमें इंट्राडे में प्रॉफिट में ना हो। तो बीटीएसटी एसटीबीटी में कैसा होगा कि कल का क्या व्यू रह सकता है उसके ऊपर हम कोई आज क्लोजिंग पे ट्रेड ले लें, लेकिन मेरा मानना ऐसा है कि अगर आपका इंट्राडे पोजीशन लॉस में है तो उसको हम कैरी फॉरवर्ड नहीं करेंगे। ओके, अगर आपका इंट्राडे पोजीशन प्रॉफिट में है तो हम क्या देखेंगे, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम देखेंगे। जस्ट एन एग्जाम्पल है, सेल बना है, राइट, इसको हमें कैरी फॉरवर्ड करना है, एसटीबीटी करना है, आज सेल किया है कल बाय करेंगे। तो अगर पाँच मिनट में सेल है, पंद्रह मिनट में भी ये सेल होना चाहिए, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इसको एसटीबीटी करके जाएंगे, आज सेल करेंगे कल मॉर्निंग में बाय कर लेंगे, ठीक है। या पंद्रह मिनट में, पाँच मिनट में जो है बाय आया, पंद्रह मिनट भी बाय था, तो हम क्या करेंगे, बाय करके जाएंगे और कल जो है सेल कर देंगे, ठीक है। सो यहाँ तक, right. Yes sir Jitendra sir, underlying asset से चालू कर सकते हो, बट उसमें फिलहाल मैं ऑप्शन का सजेस्ट नहीं करूंगा प्रो सिग्नल एप्लीकेशन के साथ। कमोडिटी में, कमोडिटी में ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट हम जल्दी से डाल रहे हैं, ठीक है ना, राइट। हमारे डेटा वेंडर्स जो है उन्होंने कमोडिटी में ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट प्रोवाइड करना चालू कर दिया है और मेरा टेक्निकल टीम से भी लाइक डिस्कशन हुआ है इस बात पे। सो जल्दी से हम डाल देंगे, कमोडिटी में भी ऑप्शन डाल देंगे। नो सर, फिलहाल तो हम ऑटो ट्रेडिंग नहीं करा रहे हैं, फिलहाल ऑटो ट्रेडिंग नहीं दे रहे हैं। ऑटो ट्रेडिंग नहीं कराने का कंसर्न ऐसा है कि समझो आ, अभी कैसा होता है कि सपोर्ट के लिए ज़्यादा मैन पावर लग जाता है, स्पेशली ऑटो ट्रेडिंग में, ठीक है ना।
क्योंकि उसमें ऑफलाइन ट्रेनिंग से लेके एवरी इंडिविजुअल ट्रेडर, क्योंकि यहाँ पे कैसा होता है कि हमारे इंडिया में स्टिल हम इतने ट्रेडर्स जो है हमारे उतने टेक्निकली साउंड नहीं है सारे ट्रेडर्स। सो 90% ट्रेडर्स ऐसे हैं जिनको सिखाना पड़ेगा, सो थोड़ा दिक्कत हो जाता है। सो इसलिए नहीं कर रहे हैं, बट हम प्लान कर रहे हैं कि कुछ इस टाइप का प्लग एंड प्ले प्रोडक्ट हो, या तो हमें किसी से टाइप करके मिल जाए या कहीं से, या तो हम हमारा इन हाउस डेवलप करें कि जो ऑटो ट्रेडिंग करा दे, राइट। लेकिन वो प्लग एंड प्ले होना चाहिए कि ज़्यादा उसमें सेटिंग्स ना हो। Yes right sir, algo trading का ही है जितेंद्र सर, तो करेंगे उसको भी प्लान कर रहे हैं sir. Sagar sir, I am from Ahmedabad Gujarat, I am from Ahmedabad Gujarat, ठीक है। सो फ्रेंड्स अभी एक एक ही मोड पार्ट समझो कंप्लीट हुआ है, हम आगे बढ़ते हैं, हम आगे बढ़ते हैं। ये हुआ चार्ट के बारे में, उसमें Stock, फ्यूचर, कमोडिटी सारे सिंपल रूल सिंपल है, सेम रूल से ट्रेड करना है। आप चाहे silver, gold, crude, copper, natural gas कुछ भी ट्रेड करते हो, राइट। कि समझो नेचुरल गैस का चार्ट है, सिंपल येलो लाइन क्रॉस करके ऊपर जाएगा, सेल बनेगा, 255 से सेल बना था, अभी ये प्राइस आ रहा है 252, राइट, ऑलमोस्ट 3 पॉइंट अराउंड यहाँ पे प्रॉफिट में है। उससे पहले बाय आया था, ठीक है। तो येलो लाइन क्रॉस करके नीचे आएगा, बाय बनेगा। अगर बाय 256 से लिया है, बाय में अगर रेड ट्रायंगल बना तो प्रॉफिट बुकिंग है, सेल में ग्रीन ट्रायंगल बना तो प्रॉफिट बुकिंग है। यहाँ पे प्रॉफिट नहीं बन रहा है तो हम पोजीशन को होल्ड करेंगे, ठीक है, पोजीशन को कंटिन्यूसली होल्ड, होल्ड करेंगे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ, राइट। सो फ्रेंड्स हम आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आ जाता है अलर्ट्स। अलर्ट में फ्रेंड्स आपके फेवरेट Stock के अलर्ट्स क्रिएट कर सकते हो। सिंपल आपको क्या करना है, क्रिएट अलर्ट्स पे जाओ, आपका कोई सिलेक्टेड स्क्रिप्ट है उसका अलर्ट्स लगाओ। समझो मैंने अलर्ट्स लगा दिया अदानी पोर्ट का बाय सेल अलर्ट, पाँच मिनट टाइम फ्रेम, अलर्ट्स लग गया। तो जब भी सिग्नल्स बनेगा तो आपके मोबाइल फोन के ऊपर क्या आएगा, नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद है ट्रिगर, तो ट्रिगर में सारे अलर्ट्स आपको दिख जाएंगे, जितने भी यहाँ पे आपके एक्टिव जो Stock है उसके ट्रिगर्स में अलर्ट्स दिख जाएंगे, ठीक है। उसके बाद है signals, right. Yes Jitendra sir sure, ठीक है ना, हम नॉर्मली मेल करते हैं ऐसा कुछ प्रोडक्ट वगैरह जो टेस्टिंग में है तो श्योर, और अच्छा रहेगा एज ए ट्रेडर हमें सपोर्ट मिलता है तो एक अच्छा प्रोडक्ट हम ट्रेडर कम्युनिटी के लिए बना सकते हैं, ठीक है ना। ओके फ्रेंड्स, सो जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे तो सिग्नल्स वाला जो ऑप्शन है, हमारे पास जितने भी Stock है, हमारे पास जितने भी Stock है, अराउंड द एक्सचेंज हमारे पास जितने भी Stock है वो सारे Stock के अलर्ट्स आपको कहाँ पे दिख जाते हैं, यहाँ पे दिख जाते हैं ऑल सिग्नल्स में। अभी रिसेंटली देखिए तो क्या हुआ, यहाँ पे आप देखो कि रिसेंटली गोल्ड का जो नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट है उसमें आ रहा है, टाटा कंज्यूमर में यहाँ पे सेल सिग्नल आ रहा है। इसको डायरेक्टली अगर आप चार्ट पे क्लिक करोगे तो चार्ट पे ओपन हो जाएगा, ये सेल सिग्नल यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है। उसी तरह से सो इस टाइप पे अराउंड द मार्केट जितने भी सिग्नल्स बन रहे हैं वो सिग्नल स्कैनर में मिल जाएंगे। आप अगर ईओडी सिग्नल्स देखना चाहते हो तो ईओडी सिग्नल्स भी मिल जाएंगे। अब बात करते हैं ईओडी सिग्नल्स की, ठीक है ना। ईओडी सिग्नल्स को हम पहले देख लेते हैं, ओके। सो यहाँ पे आप देखेंगे तो recently Bajaj Finserv, H D F C life, Metropolis, ये सारा Stock है, इसमें क्या बना हुआ है, इसमें सेल सिग्नल बना हुआ है। मतलब कि अगर बजाज फिन सर्विस में हमारी पोजीशन थी पहले से, अगर हमारी पोजीशन थी तो हम क्या कर सकते थे, हम यहाँ पे सेल कर सकते हैं। नॉर्मली डिलीवरी ट्रेडिंग में क्या होता है, नॉर्मली डिलीवरी ट्रेडिंग में क्या होता है कि हम पोजीशन जल्दी एग्जिट नहीं करते, लेकिन यहाँ पे फायदा ये होता है, समझो यहाँ पे 1540 से आपने बाय किया था, बजाज फिन सर्विस ने एक अच्छा रैली दिया है ना, 1632 से वापस सेल आ गया, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें ऑलमोस्ट, यहाँ पे ऑलमोस्ट हमें 70-80 पॉइंट्स मिल रहे हैं, राइट, 70-80 पॉइंट्स मिल रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, हमारी पोजीशन यहाँ पे स्क्वायर अप कर लेंगे, प्राइस वापस नीचे आएगा और जब भी वापस बाय बनेगा तो इसमें वापस पोजीशन बना लेंगे। तो क्या होगा कि आपको एक अच्छे प्राइस पे आपके Stock पोर्टफोलियो में से बेचने मिल जाएंगे, राइट। सो इस तरह से जब भी सेल बनता है ईओडी चार्ट के ऊपर तो आप क्या करेंगे, आपकी पोजीशन को एग्जिट कर लेंगे। उसी तरह से अगर किसी में बाय मिला है, समझिए यहाँ पे ये सिग्नल्स पुराने हैं काफी, लाइक 11 तारीख अराउंड के, एस वाई एन जेन, उसके अलावा ABC capital, A P L limited, ठीक है ना, ये सारे Stock है बुलिश है, राइट। मैं एक ले रहा हूँ Stock है जिसमें बाई था, राइट। तो ये सिग्नल्स था, 742 से बाय आया हुआ है और स्टॉप लॉस क्या मिला है, 675, right. So daily time frame में जैसे जाएंगे, मैंने बताया था स्टॉप लॉस क्या होगा आपका, उस हिसाब से बड़ा आएगा। तो हम स्टॉप लॉस भी इस तरह से लगाएंगे कि हमारा 2% से बड़ा ना हो, हमारे कैपिटल का 2% से बड़ा स्टॉप लॉस नहीं बनना चाहिए, ठीक है। तो वो कैसे कैलकुलेट करेंगे समझिए, आपको पोजीशन बनाना है, आप चाहे इंट्राडे में पोजीशन बना रहे हो या फिर पोजिशनल में बना रहे हो। समझो एक एग्जांपल के तौर पे मेरे पास कैपिटल है एक लाख रुपए का, एक लाख रुपए का कैपिटल है, तो इंट्राडे में मेरा रिस्क क्या होगा, या तो पर ट्रेड रिस्क क्या होगा, दो हजार रुपए का, ठीक है। सो अगर हमें, मुझे यही Stock ट्रेड करना है एस वाई एन जेन, ठीक है, 742 से ये आया था हमारा बाय आया था, ठीक है। तो 742 माइनस स्टॉप लॉस कितना है, 675। यहाँ पे इनिशियल स्टॉप लॉस कितना है, 67 पॉइंट का, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, 2000 जो हमारा स्टॉप लॉस है, रिस्क है, 2000 डिवाइडेड बाय 67, मतलब कि यहाँ पे जो अगर क्वांटिटी ट्रेड करेंगे वो 29 Stock से ज्यादा, 29 शेयर से ज्यादा नहीं होगा, ठीक है। स्टॉप लॉस समझो 10 पॉइंट्स का है तो, तो 200 से ज्यादा Stock हम इसके ट्रेड नहीं करेंगे, ठीक है। मतलब कि आप जब भी ट्रेड करते हो तो आपका कैपिटल्स उस तरह से यूज होना चाहिए कि वो आपके स्टॉप लॉस जो है आपका उसमें हो जाए तो वो आपके कैपिटल का 2% से बड़ा ना हो, ठीक है। सॉफ्टवेयर देख के आपने क्या लिया, आपने 22,000 के पुट में सिग्नल ही नहीं है। यही तो बात है मुकुंद सर, यही तो बात है, मैं कब से बोल रहा हूँ आपको, ठीक है ना। और ये डिस्कस भी हुआ है कि हमें जब भी सिग्नल्स हम देखते हैं, निफ्टी का सिग्नल्स हम देखेंगे, अगर निफ्टी का सिग्नल्स 22,000 से सेल है तो हम उसका ऑप्शन भी देखेंगे, उस ऑप्शन में सिग्नल होना चाहिए मुकुंद सर, उसमें सिग्नल होना चाहिए। यहाँ पे सिग्नल नहीं बना है, और सिग्नल बना होता तो भी हो सकता है कि स्टॉप लॉस आ जाए, ठीक है ना मुकुंद सर, राइट। सिग्नल नहीं है, यही, यही गलती होता है एवरी ट्रेडर से। तो जब भी ट्रेड करते हो मुकुंद सर, जब भी आप ट्रेड करो, आपने निफ्टी देख लिया, निफ्टी के साथ साथ उसका ऑप्शन भी देखो। निफ्टी में सेल आया है तो जो ऑप्शन आपको ट्रेड करना है, आपने 22,000 का पुट ट्रेड किया तो उसमें सिग्नल्स होना चाहिए फ्रेंड्स, सिग्नल्स होना चाहिए। सिग्नल्स है तो उसको ट्रेड करो, ठीक है ना। और सिग्नल्स है और ट्रेड किया है तो भी स्टॉप लॉस मिल सकता है, लेकिन हमारा मैक्सिमम कोशिश क्या है, हम कंटिन्यूसली ट्रेड करें, हमारा कैपिटल बचा के ट्रेड करें ताकि हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकें। तो कैसे, कैसे ले सकेंगे कि समझो यहाँ पे अभी बाय नहीं बना है, लेकिन यहाँ पे बाय बनेगा तो कब बनेगा, 74 से समझो बाय बना है और हमारा स्टॉप लॉस जो आ रहा है वो आ रहा था समझो यहाँ पे 50 का, ठीक है। तो यहाँ पे कितना है, 24 पॉइंट का यहाँ पे क्या है, एसएल है, 24 पॉइंट का एसएल है। अगर समझो 24 पॉइंट का एसएल हमें मिल रहा है तो 24 इंटू फिफ्टी लॉट साइज कितना है, 24 इंटू फिफ्टी कितना है, 1200 रुपए का यहाँ पे एसएल है, राइट। अभी 1200 रुपए स्टॉप लॉस हम ले रहे हैं। ब्रोकर क्या करेगा, ब्रोकर आपके अकाउंट में सिर्फ 1200 रुपए होगा ना तो भी यहाँ पे आपको ट्रेड करने दे देगा, लेकिन आपका रिस्क कितना हो जाएगा फिर 100%।
कितना हो जाएगा? हंड्रेड परसेंट। और मैं क्या बोलता हूँ कि ये बारह सौ रुपये जो है आपके टोटल कैपिटल के दो परसेंट से बड़ा नहीं होना चाहिए। बारह सौ रुपये जो है आपके टोटल कैपिटल के दो परसेंट से बड़ा नहीं होना चाहिए, ठीक है। सो इस तरह से अगर देखें तो कितना कैपिटल लगेगा इस ऑप्शन को ट्रेड करने में, कितना कैपिटल होना चाहिए हमारे पास? कम से कम, भले एक लॉट ट्रेड कर रहे हो फ्रेंड्स, ऑप्शन ट्रेडर काफी सारे हैं, ठीक है। हो सकता है कि किसी के अकाउंट में दस हजार हो, हो सकता है किसी के अकाउंट में पच्चीस हजार हो, ठीक है, हो सकता है किसी के अकाउंट में पचास हजार हो, और हो सकता है फाइव लैक्स या फाइव सी आर भी हो, ठीक है, कुछ भी हो, ठीक। अभी सोशल मीडिया का जमाना है, रील्स देखते हैं, रील्स के ऊपर हम प्रॉफिट्स देखते हैं। कोई आपको बोलेगा कि बीस हजार लगा दो एक दिन में कैपिटल डबल हो जाएगा, कोई बोलेगा पचास हजार लगा दो एक दिन में कैपिटल डबल हो जाएगा। फ्रेंड्स क्लियरली सुन लीजिएगा एक बार कि ये बारह सौ रुपये यहाँ पे स्टॉप लॉस लग रहा है। ब्रोकर आपको अकाउंट में बारह सौ होगा ना, ये ट्रेड प्लेस करने दे देगा, लेकिन अगर मेरे हिसाब से ये एक लॉट ट्रेड करने के लिए आपके पास जो कैपिटल है ना वो होना चाहिए सिक्सटी थाउजेंड। मैं क्यों बोल रहा हूँ कि इसके लिए सिक्सटी थाउजेंड कैपिटल लगेगा, क्योंकि सिक्सटी थाउजेंड होगा तो हमारे कैपिटल का दो परसेंट होगा बारह सौ रुपए। Stock market में जब भी ट्रेड करते हो सबसे बड़ा जो रिस्क है ना वो है कंटिन्यूस स्टॉप लॉस। सबसे बड़ा है continuous stop loss, right. Continuous ऐसे लग सकते हैं, तो कितने ऐसे लग सकते हैं? एक दो तीन चार पांच छह दस, ट्रेड लिया स्टॉप लॉस आया, ट्रेड लिया स्टॉप लॉस आया। फ्रेंड्स कितने कंटिन्यूस ऐसे लग सकते हैं? क्या है आपका अनुभव, क्या है आपका अनुभव, क्या है, कितने कंटिन्यूस स्टॉप लॉस लग सकते हैं friends? Thank you Jitendra sir, thank you. आपके नोटिफिकेशन साउंड आपके मोबाइल का चेंज करना पड़ेगा जितेंद्र सर। फ्रेंड्स कितने कंटिन्यूस ऐसे लग सकते हैं Stock market में अगर हम ट्रेड कर रहे हैं? दो साल से ज्यादा अनुभव है वो लोग ये आंसर दे पाएंगे कि कंटिन्यूस कितने स्टॉप लॉस लग सकते हैं, या तो आपको कितने स्टॉप लॉस मिला है। ट्रेड लिया स्टॉप लॉस आया, ट्रेड लिया स्टॉप लॉस आया, ट्रेड लिया स्टॉप लॉस आया, कितने स्टॉप लॉस मिले हैं आपको? कंटिन्यूस कितने स्टॉप लॉस आपको मिले हैं? एक दो तीन चार पांच, कितने मिले हैं फ्रेंड्स? Please answer.
प्लीज फ्रेंड्स जल्दी से, ताकि हम ये रिस्क मैनेजमेंट वाला पार्ट है ना वो मैं आपको अच्छे से समझा सकूँ। पाँच से आठ, तीन से चार, फिर हम क्या करते हैं, हम एक राउंड फिगर पकड़ लेते हैं दस, ठीक है, क्या दस ट्रेड लिया, दस, दस के दस ट्रेड में स्टॉप लॉस आ सकता है, दस ट्रेड लिए दस के दस में स्टॉप लॉस आ सकता है। मुकुंद सर दस के दस में आ सकता है? Very rare, right, very rare. लेकिन हमारा स्ट्रेटेजी, हमारा रिस्क प्लानिंग है इतना फुल प्रूफ होना चाहिए कि दस स्टॉप लॉस लग भी जाए ना तो भी हमारे पास कैपिटल होना चाहिए ग्यारहवां ट्रेड करने के लिए, राइट। दस स्टॉप लॉस कंटिन्यू लग जाए तो भी हमारे पास कैपिटल होना चाहिए ग्यारहवां ट्रेड करने के लिए। तो कब कैसे बचा सकते हैं? वो बचा सकते हैं दो परसेंट वाला रूल फॉलो करके, दो परसेंट पर ट्रेड या फिर पर डे। आप चार ट्रेड लेने वाले हो, एक दिन में चार ट्रेड लेंगे ऐसा सोचा है, तो पॉइंट फाइव परसेंट रिस्क होगा पर ट्रेड, ठीक है। कितना होगा? पॉइंट फाइव परसेंट रिस्क होगा पर ट्रेड, आप चार ट्रेड करेंगे तो, अदरवाइज दो परसेंट। अभी आप समझो कि कैसा होता है कि अगर हम दो परसेंट रिस्क के साथ दस ट्रेड लेंगे और दस के दस में स्टॉप लॉस आया तो हमारा मैक्सिमम कैपिटल लॉस होगा बीस हजार रुपए। कितना? बीस हजार रुपए, ठीक है। मतलब कि अगर समझो एग्जांपल के तौर पे एक लाख रुपए का कैपिटल है, उसमें आप समझो कॉस्ट भी लगा लो, सब कुछ निकाल दो, ब्रोकरेज वगैरह लगा लो, तो आपके अकाउंट में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से बड़ा नुकसान नहीं हुआ होगा दस ट्रेड में फ्रेंड्स, ठीक है। आपके पास स्टिल आपके पास सेवेंटी फाइव थाउजेंड होगा, इससे आप ग्यारहवा बारहवा पंद्रहवा ट्रेड कर सको, ठीक है ना, राइट। लेकिन उसके सामने अगर आपने ऐसा कर दिया, दो परसेंट रिस्क था उसको दस परसेंट कर दिया तो कैपिटल पूरा हो जाएगा, वाइप आउट अकाउंट। फ्रेंड्स दो परसेंट रिस्क की जगह पे दस परसेंट लेंगे तो कैपिटल पूरा हो जाएगा, ठीक है। आप समझो दो परसेंट की जगह पे पांच परसेंट रिस्क लेते हैं ना, तो भी आप पचास परसेंट पैसा जो है आपके अकाउंट से लॉस कर देंगे। और एक बार आपका कैपिटल पचास परसेंट गिर जाता है, मतलब आपके अकाउंट में पचास परसेंट लॉस आ जाता है, ठीक है, तो वापस उसको कमाने के लिए आपको कितना परसेंट प्रॉफिट करना पड़ेगा? आपके कैपिटल का हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट करना पड़ेगा माय फ्रेंड्स।
आपके कैपिटल का हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट करना पड़ेगा। और प्रैक्टिकली कुछ भी आ जाए, कोई भी आ जाए, सौ टका रिटर्न नहीं निकाल सकते। ये शॉर्टकट है, निकल जाएगा तो निकल जाएगा, लेकिन वो कंसिस्टेंसी नहीं होगा। उस ट्रेडर को आप छह महीने से ज्यादा बाजार में नहीं देखोगे, ठीक है ना। अगर कोई ऐसा बोल रहा है कि नहीं मैं तो ये कर देता हूँ या वो कर देता हूँ, कभी कभी हो जाता है, ठीक है, आपका कैपिटल दो दिन में डबल हो जाता है, लेकिन जिस हिसाब से आपने रिस्क लिया है ना, उस हिसाब से उस कैपिटल को खत्म होने में छह महीने नहीं लगेंगे। नए ट्रेडर की लाइफ जो होती है वो किसी को भी पूछ लो, किसी को भी पूछ लो बाजार में तीन महीने से ज्यादा नहीं होती है। My friends, is it true? ये सही या गलत है? Hello, is it true, right? So इसलिए मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है, आप ऑप्शन ट्रेड करो, Stock ट्रेड करो, फ्यूचर ट्रेड करो, आपको जो भी ट्रेड करना है करो, ठीक है। रूल्स ये होना चाहिए कि आपके कैपिटल का दो परसेंट से बड़ा नुकसान एक दिन में नहीं करोगे। फ्रेंड्स, दो परसेंट से बड़ा नुकसान एक दिन में नहीं करोगे। और आप समझो, आपको आपका हंड्रेड परसेंट कैपिटल पूरा करने में, आपने ये फॉलो कर लिया, हंड्रेड परसेंट कैपिटल आपका पूरा करने में दो महीने लगेंगे, पचास ट्रेडिंग सेशन लगेंगे, पचास ट्रेडिंग सेशन, कितने? पचास ट्रेडिंग सेशन लगेंगे अगर इस रूल से हम जाएंगे तो। और सबको पता है कि दस ट्रेड रेयर जो होते हैं, दस ट्रेड होते हैं ना, वो रेयर होते हैं कि उसमें दस बार स्टॉप लॉस नहीं लगता। जब हमें पता है पहले से कि दस के दस ट्रेड में स्टॉप लॉस नहीं लगेगा, तो पचास ट्रेड तक तो पहुंचने की बात ही नहीं आती है कि हमारा कैपिटल पूरा हो जाए। फ्रेंड्स, सो मार्केट से एक्सपेक्टेशन ऐसा रखो कि वो मार्केट पूरा करके दे सके, राइट। सॉफ्टवेयर अच्छा है, प्रोडक्ट अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, लेकिन क्या करना पड़ेगा, हमें उसको प्रॉपरली सीखना पड़ेगा, ठीक है। सो ये हुआ हमारा ईओडी सिग्नल्स के बारे में कि ईओडी सिग्नल्स डायरेक्टली आपको फॉर्म में मिल जाता है आगे। ओके, ईओडी देखा हमने, ईओडी चार्ट आपको डायरेक्टली मिल जाएगा, सिग्नल उसी तरह से बनेगा। सिग्नल्स देखने में कोई और नहीं है, सिंपल है। ये जो चार्ट बन रहा है, ये चार्ट कब बन रहा है, डिवाइस लेवल का चार्ट है। ये जो एक कैंडल बनेगा ना, हर एक दिन में बनेगा, एवरी डे, एवरी डे बनेगा एक कैंडल्स। और कब अपडेट होगा, शाम को अपडेट होगा। जैसे ही यह चार्ट अपडेट हो जाएगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मतलब कोई आज बाय मिला है तो उसको कल मॉर्निंग में हम बाय करेंगे। आज किसी में स्टॉप लॉस आया है तो हम क्या करेंगे, कल उस ट्रेड को एग्जिट करेंगे। तो थोड़ा बहुत एंट्री में वेरी हो सकता है, बट इसको डेली टाइम फ्रेम में जो है उसका चार्ट डेली अपडेट होता है, ठीक है। मतलब डेली एक कैंडल बनेगा आपका, ओके। सो उसके अलावा काफी सारे और टूल्स हैं, जैसे कि न्यूज़ वगैरह मिल जाता है अगर आप न्यूज़ में इंटरेस्ट रखते हो तो। बाजार में सबसे रिलायबल न्यूज़ मिलना बहुत रिलायबल न्यूज़ मिलना नॉर्मली बहुत रेयर है कि अच्छे न्यूज़ सोर्स वाली वेबसाइट जो है उसका न्यूज़ हमने यहाँ पे अरेंज करके आपको दिया है। उसके अलावा पाइवट एंड टेक्निकल लेवल जैसे मैंने बताया, ठीक है, कि पाइवट एंड टेक्निकल लेवल्स मिल जाता है और सब कुछ, राइट। ये जो जितने भी टूल्स हैं हमारे पास प्रो सिग्नल एप्लीकेशन पे फ्रेंड्स, वो आपको देखने मिल जाते हैं या तो एक्सेस करने मिल जाते हैं सिर्फ और सिर्फ आपके एक स्टॉप लॉस प्राइस से भी कम में। फ्रेंड्स दो हजार रुपये में आप क्या कर सकते हो, एक महीने के लिए प्रो सिग्नल एप्लीकेशन को सब्सक्राइब कर सकते हो, जिसके ऊपर ये सारे टूल्स हैं, राइट। ये सारे टूल्स आपको है। आप डायरेक्टली जैसे होम में आते हो, है ना, आप डायरेक्टली होम में जैसे आते हो तो यहाँ पे प्लान एंड प्राइसिंग का ऑप्शन है, राइट, प्लान एंड प्राइसिंग का ऑप्शन है। इसको ओपन करके डायरेक्टली आप यहाँ से सब्सक्राइब कर सकते हो, राइट। फ्रेंड्स ये जो प्रोडक्ट है, ये प्रोडक्ट, ये जो प्रोडक्ट है नॉर्मली कैसा होगा कि एक रिलायबल हो, हर इंडिविजुअल ट्रेडर इसको एक्सेस कर सके। नॉर्मली क्या होता है, ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर है, ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट्स है जो इंडिविजुअल ट्रेडर के लिए अवेलेबल ही नहीं होता है, उसका कॉस्ट ही उतना होता है कि इंडिविजुअल ट्रेडर जो है उसको अफोर्ड ना कर सके, रिटेल ट्रेडर उसको अफोर्ड ना कर सके, राइट। सो प्राइस ऐसा है, टूल एक सिंपल है, समझो एक छोटा सा प्रोडक्ट है जो आपका सारा काम कर देगा। आपको प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनने के लिए जो सपोर्टिंग टूल की जरूरत लगे वो प्रो सिग्नल एप्लीकेशन के ऊपर है, ठीक है। Forty eight thousand three hundred का जो है, नहीं सर, जैसे ही आप दो एक ब्राउजर में एक्सेस कर सकते हो, एक ब्राउजर में एक्सेस करो लैपटॉप पे और एक मोबाइल पे, आप दूसरे मोबाइल पे लॉगिन करोगे पहला वाला लॉग आउट हो जाएगा। कर सकते हो, नहीं कर सकते हो ऐसा नहीं, बट पहला वाला जो मोबाइल फोन है उसमें से लॉग आउट हो जाएगा। यस, एक ब्राउजर पे एक्सेस करो एक मोबाइल में, और दूसरे में, ये दूसरे में जो है आप मोबाइल पे एक्सेस करो। एक आईडी पे आप दो सेशन चला सकते हो, एक आपके ब्राउजर पे चलेगा, एक एप्लीकेशन पे चलेगा। दूसरे में अगर आप लॉगिन करते हो, तीसरे के लिए आपको सेपरेट आईडी सब्सक्राइब करना पड़ेगा sir, Jitendra sir separate ID subscribe करना पड़ेगा। MD sir just a minute, forty eight thousand three hundred, just a minute. Okay देखिए यहाँ पे क्या हुआ, bank nifty में सेल आया forty eight thousand two forty six है। हम क्या करते हैं, फोर्टी एट थाउजेंड का, forty eight thousand three hundred का क्या देख रहे हैं, पुट, सत्रह तारीख का पुट है। यहाँ पे देखिए पुट में सिग्नल बन गया फ्रेंड्स, राइट। यहाँ पे आपको सिग्नल दिख रहा होगा, मैं क्या करता हूँ उसको फुल स्क्रीन कर देता हूँ, ठीक है। सिग्नल दिख रहा है आपको, कहाँ से बाय आया? 248 से। कहाँ से बाय आया है? 248 से, ठीक है। अब जब 248 से हम बाय कर रहे थे, हमारा स्टॉप लॉस क्या था? 194। फ्रेंड्स 248 से जब हम बाय करेंगे, हमारा स्टॉप लॉस क्या था? 54 पॉइंट का। 54 पॉइंट मतलब कि 1350 रुपए का स्टॉप लॉस था। यहाँ पे क्या था? 1350 रुपए का स्टॉप लॉस था, राइट। अभी समझो आप अभी आए हो, ऐसा समझ लो कि आपने अभी अभी देखा ये प्राइस ऑलरेडी सब छब्बीस सत्ताईस तीस रुपए बढ़ गया है, तो हम क्या करें? ऐसे केस में नॉर्मली ऐसा सजेस्ट करता हूँ कि मैक्सिमम पॉसिबल प्राइस पे आपका जो एंट्री प्राइस था ना उसके अराउंड ट्रेड करने का कोशिश करो, या फिर 248 अराउंड का यहाँ पे जो है बीड लगा दो, ठीक है। जब आप लिमिट लगाते हो कि जब भी वहां पे आएगा तो वापस बाय हो जाएगा 248 पे, तो यहाँ पे ध्यान में रखना है कि 1350 रुपए का यहाँ पे ऐसे लग सकता है, ठीक है। वंस अगेन एक लॉट bank nifty ट्रेड करने के लिए हम कितना कैपिटल लेके चलेंगे? एटलीस्ट 65 के। आप अगर मनी मैनेजमेंट के वे से जाना चाहते हैं तो फ्रेंड्स, राइट। अगर आप वैसे ही 65 के अकाउंट में होगा तो क्या होगा, ब्रोकर आपको यहाँ पे, ब्रोकर आपको यहाँ पे हो सकता है 20 लॉट ट्रेड करने दे दे, ठीक है। सिक्सटी फाइव थाउजेंड तेरह सौ, हम्म, पचास लॉट ट्रेड करने दे सकता है आपके अकाउंट में। अगर 65,000 है, ब्रोकर आपको बोलेगा आप 50 लॉट कर सकते हो, बट मैं आपको सजेस्ट करता हूँ, मेरा सजेशन ऐसा है कि यहाँ पे सिर्फ एक लॉट होना चाहिए। ये होता है ट्रेड करने का डिसिप्लिन ट्रेडर बन के ट्रेड करना तरीका, सस्टेन होके ट्रेड करने का तरीका फ्रेंड्स, ठीक है ना। कोई भी ट्रेनर, कोई भी ट्रेनर जो ट्रेडर्स के हित में बात करता है वो यहाँ से गैम्बलिंग करने के लिए नहीं बोलेगा, ठीक है। सो यहाँ पे बाय सिग्नल है हमारे पास। उसी तरह से अभी इसमें सेल आया तो हम वो सारे Stock देख लेते हैं। सेल आया है, ठीक है, बाईस हजार का पुट, बाईस हजार का पुट फिलहाल बाय आ रहा है। लॉस मेकिंग का बात हो रहा था बाईस हजार के पुट में, बाईस हजार के पुट में। जस्ट मिनट, मुकुंद सर आपके पास पोजीशन है या आपने निकाल दिया?
पोजीशन है। देखिए अभी स्टॉप लॉस बन गया, क्या बना? 54, ठीक है ना मुकुंद सर, 54 का एसएल बन गया हमारा। कोई भी ट्रेड जो है ना, जो भी ट्रेड आप लेते हो ना, उस स्ट्रिक्टली सिग्नल्स के साथ, सिग्नल्स के साथ स्ट्रिक्टली, राइट। यहाँ पे 71 अराउंड से बाय आया है, अभी ट्रेड हो रहा है 67, राइट। पॉसिबल प्राइस है कि आपको 67 या 71 के अराउंड ट्रेड इसको करने मिल गया होगा, राइट। अगर सिक्सटी, 71 से बाय कर रहे हैं तो 54 का स्टॉप लॉस है, तो 71, 71 माइनस 54 कितने पॉइंट हुए, कितने पॉइंट का एसएल है? 17 पॉइंट का, ठीक है ना, 17 पॉइंट इंटू लॉट साइज 50, इंटू लॉट साइज 50, कितना हुआ? 850, ठीक है, 850 रुपए यहाँ पे हमारा क्या होगा एसएल, ठीक है। ब्रोकर क्या करेगा, हमारे अकाउंट में 850 रुपए है तो वो ट्रेड करने दे देगा, लेकिन हम नहीं करेंगे। हमें अगर ट्रेड करना है कितना कैपिटल चाहिए, राइट, एटलीस्ट अराउंड आप समझो कि कितना होगा, अराउंड फोर्टी फोर्टी थाउजेंड। सो ये, ये, ये राइट वे होता है ट्रेड करने का। आपके अकाउंट में 10,000 है फिर भी यहाँ पे आप ट्रेड कर पाओगे, ऑप्शन ट्रेडर हम हैं तो। बट अगर हम सस्टेन होके करना है कंटिन्यूसली, जैसे होता है मेरा लॉस हो गया, जब कब होगा कि 850 रुपये का लॉस होगा, अगर हमारे पास 5000 का कैपिटल है और उसमें से 850 रुपये चले जाएंगे ना, तो दर्द होगा कि मेरे 800 रुपये पचास आप 900 रुपये चले गए, ठीक है। बट आपके पास एक अच्छा कैपिटल है तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम नहीं होगा और वो कैपिटल आपका बढ़ा के देगा, आप पैनिक नहीं करोगे अगर कोई ट्रेड ऐसा बना है तो, ठीक है ना। सो ओके फ्रेंड्स, ऑलमोस्ट हमने सब कुछ डिस्कस किया है, राइट। स्टिल कुछ क्वेरी है फ्रेंड्स जिसके ऊपर हम बात कर सके, अदरवाइज ऑलमोस्ट जो है हम पिछले एक डेढ़ घंटे से डिस्कस कर रहे हैं, राइट।
So okay friends, thank you Jitendra sir, thank you Sagar sir. Trade को जो है, आप जब ट्रेड करते हैं, ट्रेड को आप, आपका टारगेट ना आ जाए किसी भी Stock का, पहला तो मिनिमम, मिनिमम एक्सपेक्टेशन इज, हर ट्रेडर का डिफरेंट एक्सपेक्टेशन होता है, ठीक है। I am expecting one, one raise to three, मतलब कि मेरा आठ सौ रुपये का एसएल है तो मुझे मिनिमम चौबीस सौ रुपये मिलने चाहिए, वन रेस टू थ्री, ठीक है। मिनिमम होता है कि वन रेस टू वन, मतलब आठ सौ का स्टॉप लॉस है, आठ सौ का टारगेट है, तो आठ सौ का एसएल लिया था आठ सौ रुपये, राइट। दूसरा है वन रेस टू टू, आठ सौ का रिस्क था सोलह सौ रुपये। अभी एक सिचुएशन ऐसा होता है, एक सिचुएशन ऐसा होता है सागर सर कि हम क्या करें कि हमारे स्टॉप लॉस से एटलीस्ट वन पॉइंट फाइव और टू टाइम्स मिलता है तो एक बार एक प्रॉफिट बुक करने का एक अच्छा समय होता है कि वहाँ पे at least partial profit book कर सकते हैं। अगर ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड किया है तो समझो दो लॉट ट्रेड किए हैं इस कॉन्ट्रैक्ट में, तो हम क्या करेंगे वन रेस टू वन पॉइंट फाइव या फिर टू टाइम्स अगर मिल रहा है तो हम क्या करेंगे स्टॉप लॉस का, तो हम यहाँ पे at least partial profit book कर लेंगे और एक जो पोजीशन होगा उसको हम स्टॉप लॉस के साथ कंटिन्यूसली होल्ड करते जाएँगे जब तक वो पोजीशन ऊपर जाता है। हम कहाँ पे वो एग्जिट करेंगे, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के ऊपर, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के ऊपर उसको एग्जिट करेंगे। तो एक अच्छा तरीका होता है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करने का। सो ओके फ्रेंड्स, हमने काफी कुछ डिस्कस किया है। प्रो सिग्नल एप्लीकेशन को आप सब्सक्राइब अगर करना चाहते हैं तो डायरेक्टली होम मेनू में आपको प्लान एंड प्राइसिंग दिया है, आप डायरेक्टली वहाँ से सब्सक्राइब कर पाओगे। आपको सपोर्ट की जरूरत है, होम के ऊपर आपको व्हाट्सएप अस का ऑप्शन दिया है, ठीक है। उसके अलावा आप देखेंगे तो यहाँ पे कॉन्टेक्ट अस है, व्हाट्सएप अस है, ठीक है। सो डायरेक्टली कांटेक्ट करो। कॉन्टेक्ट अस में जो है मैंने ईमेल एड्रेस जो आपको दिया था वो ईमेल एड्रेस यहाँ पे भी है। आपको अगर सपोर्ट टीम से कंप्लेन है कि मुझे सपोर्ट टीम से कंप्लेन है, सपोर्ट टीम ने मुझे अच्छे से आंसर नहीं किया, सपोर्ट टीम ने मुझे अच्छे से जवाब नहीं दिया, सपोर्ट टीम ने कोई बिहेवियर आपके साथ आ, ऐसा कर दिया जो आपको पसंद नहीं आया, ऐसा कुछ है, I I am sorry for that. और मेरा कोशिश ऐसा है कि आपको अच्छे से अच्छा सर्विस दूं। कुछ भी कंप्लेन है आप डायरेक्टली मुझे दे दो, ठीक है ना। कुछ भी कंप्लेन है आप डायरेक्टली मुझे दे दो। <coughs> हरीश सर, प्राइस जो है डिस्काउंटेड प्राइस है, एक स्टॉप लॉस से भी कम प्राइस है sir. So the pricing is already discounted, ठीक है। अभी एक अच्छा ऑप्शन है आपके पास, अगर अभी देखिए कि ये लाइक कब तक है हमारे साथ नहीं पता है, बट दस हजार रुपये में आपको तीन साल के लिए प्रो सिग्नल एप्लीकेशन जो है आपको एक्सेस करने मिल जाता है, ठीक है ना। ठीक है, तो आप देखें ten thousand divided by thirty six month, it will be around, it will be around two seventy seven rupees per month Harish sir, ठीक है। डेफिनेटली सर। तुषार सर आप शायद अभी अभी ज्वाइन किए हैं, तुषार सर आप शायद अभी अभी ज्वाइन किए हैं। प्रो सिग्नल एप्लीकेशन जो है आपको, आपको इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए ही यूजफुल है, उसके अलावा आप पोजिशनल ट्रेडिंग भी कर सकते हो। देखिए काफ़ी सारे यूजर जो है ना अभी ज्वाइन किए होंगे। ये जो Webinar है उसका पूरा जो रिकॉर्डिंग है मैं क्या करूँगा, मैं यूट्यूब पे अपलोड करूँगा, ठीक है। मैं क्या करूँगा, इसको Webinar को यूट्यूब पे अपलोड करवा दूंगा। यूट्यूब चैनल का लिंक दे रहा हूँ, सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। यूट्यूब चैनल का लिंक दे रहा हूँ, सब्सक्राइब कर लो। उसके अलावा, उसके अलावा, उसके अलावा ठीक है कि हम जो ट्रेड करते हैं ना उसका अकाउंटिंग रखना बहुत जरूरी होता है कि आप जो ट्रेड करते हो उसको जो है आपका ट्रेड है उसको अकाउंट अकाउंटिंग रखना बहुत जरूरी होता है। मैं यहाँ ट्रेडिंग जर्नल का फॉर्मेट आपको दे रहा हूँ यहाँ पे। नहीं सर, यूट्यूब पे मैं लाइव नहीं आ रहा हूँ फिलहाल। यहाँ पे लिंक दिया है मैंने आपको, इस लिंक से जो है एक पीडीएफ फाइल डाउनलोड होगा। आपको क्या करना है, उस फाइल को, उस फाइल को आप प्रिंट आउट लेके अपना ट्रेडिंग जर्नल मेंटेन करना शुरू कर सकते हो, ठीक है। अपना ट्रेडिंग जर्नल मेंटेन करना शुरू कर सकते हो अगर आप नहीं कर रहे हो तो। ठीक है sir, okay sir, sure sure. ये जो फाइल है ना सभी को मैं क्या करूंगा, मेल में आपको भेज दूंगा, आपके मेल में भेज दूंगा ये जो फाइल है, ठीक है। Okay friends, so once again thank you for joining this webinar. Okay, हम इसी तरह से मिलते हैं, नॉर्मली वीक में दो बार ऑनलाइन में आता हूँ। ओके, सो कुछ भी दिक्कत है फिर से आप ज्वाइन कर लीजिएगा। Okay, so okay friends, thank you for joining this webinar, thank you.